एक्चुअली डॉक्यूमेंट्री जो फॉर्म है उसमें तो भगवान राम जी का मंदिर ही था, उसकी जगह फिर एक ढांचा बना दिया जाता है। एक्चुअली जब मंदिर बनता है ना, कई लोग बोलते हैं जी इस जगह पर आपने स्कूल खोल दिया होता, अस्पताल खोल दिया होता, सारे एविडेंसेस तो सेम ही रहेंगे, आर्गूमेंट भी सेम ही रहेंगे, उसमें कुछ ऐसा तो होने का नहीं, कुछ अलग सा कोई फैक्टर ऐड हो जाएगा। तो कई बार जो है इस पर आक्रमण भी हुए हैं। तो Ram ji was being worshipped all across the globe. Actually इसके अंदर कोई सरिया इस्तेमाल नहीं किया गया ताकि ये एक हज़ार साल तक रहे। इसमें टाइम कैप्सूल भी होगा। जब रावण ने हरण किया सीता मैया का, एट that time Sita मैया का हरण हुआ नहीं। हम देखते हैं जैसे हम स्पिरिचुअल लाइफ में आते हैं तो भगवान के साथ इवन स्लाइट कनेक्शन भी अगर होता है तो फिर आध्यात्मिक आनंद की अनुभूति होती है। सो बुद्धि, मन, अहंकार, ये तीन जो है मैटर है, पर इसके बारे में आज मॉडर्न साइंस को कुछ नहीं पता। इसलिए सबसे ज्यादा जरूरी है धाम में जाकर के भगवान के बारे में सुनना। अगर आपका सुनने का मन अभी नहीं है ना, तो अभी आप फिर धाम मत ही जाओ।
अगर कोई अयोध्या धाम जा रहा हो तो एक तो राम मंदिर देखने जाए, और क्या देखना चाहिए उसे वहाँ पे? अमोघ लीला प्रभु जी नमस्ते, हरे कृष्णा।
नमस्ते जी, Hare Krishna.
Welcome to the LSM podcast.
I am really feeling fortunate, thank you for inviting me. मेरा सौभाग्य है कि मैं यहाँ पर आज आ पाया। Thank you.
हमारा सौभाग्य है और हम बात करेंगे आज भगवान श्री राम की,
जय हो सियावर रामचंद्र की जय।
सिया रामचंद्र की जय। उनका इतना बड़ा मंदिर बन रहा है तो आ, उनके बारे में बात करेंगे और उनके ये मंदिर के बारे में बात करेंगे।
हाँ जी।
आ, पहले मुझे एक्चुअली ना नॉर्मल यूज़र्स के लिए, बिकॉज बहुत सारी चर्चा चल रही है भगवान श्री राम के बारे में, तो आप थोड़ा भगवान श्री राम के बारे में बताएंगे, उनकी हिस्ट्री के बारे में।
हम्म एक्चुअली वैसे भगवान श्री रामचंद्र जी जब आते हैं तो वो भगवान का अवतार है। तो भगवान के कई प्रकार के अवतार होते हैं। अवतार का मतलब होता है जो कि अवतरित होते हैं, उनको बोलते हैं अवतार। तो उन्हीं में से एक कैटेगरी है, उनको बोलते हैं लीला अवतार। तो लीला अवतार की कैटेगरी में फिर मर्यादा पुरुषोत्तम रूप में भगवान श्री रामचंद्र आते हैं और भगवान का ये वास्तव में पूर्णतम रूप है श्री रामचंद्र के रूप में, क्योंकि बाकी और जो इनकारनेशंस होते हैं, अवतार होते हैं, वो एक सर्टन पर्पस के लिए आते हैं। They can be empowered for a certain thing for a certain period. पर एक समय भगवान खुद भी आते हैं पूर्णता में। तो भगवान श्री कृष्ण जो है पूर्णतम है ही है, लेकिन एक और जो पूर्ण रूप है उनका वो है भगवान श्री रामचंद्र जी के रूप में। सो, भगवान का जो नाम है वो राम। राम जो नाम है ये उनका नित्य नाम है। हालांकि हम देखते हैं कि वशिष्ठ मुनि ने उनको नाम दिया, जब भगवान प्रकट हो रहे हैं तो नामकरण हो रहा है चारों बच्चों का एक साथ, और फिर जैसे ही उन्होंने अपनी गोद में लिया है बच्चे को, रामचंद्र जी को, तो रामचंद्र जी उनके हृदय में स्फुरित कराते हैं राम, बिकॉज उनका नित्य नाम राम ही है। तो इसलिए इस प्रकार को ना, उनका नाम पड़ता है राम। राम का मतलब होता है स्पिरिचुअल ब्लिस। सो आनंद के सागर हैं भगवान श्री राम। तो हम देखते हैं जैसे हम स्पिरिचुअल लाइफ में आते हैं तो भगवान के साथ इवन स्लाइट कनेक्शन भी अगर होता है तो फिर आध्यात्मिक आनंद की अनुभूति होती है। So that means it is not some kind of hallucination, it is not some kind of mental concoction, ये कोई ये कोई कल्पना नहीं है, ये वाकई में है, ऐसा होता है। इसलिए हम देखते हैं कई ऐसे लोग हैं जो कि भगवान की भक्ति में आते हैं, अगर हरि भक्ति में आते हैं, सो संसार के सुख छोड़ देते हैं। कमाल की बात है यार, तुम लोग पैसा कमाओ यार, मजा करो, यानी कि यहाँ कुछ हायर मिल रहा है एक्चुअली, तभी तो हम लो चीज़ को छोड़ पा रहे
तो हम कह सकते हैं राम और सच्चिदानंद का मतलब एक ही है।
हैं। एक्चुअली सच्चिदानंद जो है भगवान का स्वरूप है।
But yes, Ram specially spiritual bliss, spiritual bliss में भी भक्ति की ब्लिस। ऐसी वैसे तो निराकार के अंदर भी आनंद है, इसलिए उसको बोलते हैं ब्रह्मानंद। तो हम सोचे वो राम का मतलब भी वही ब्रह्मानंद ही होगा। नहीं, जो ब्रह्म में मिलने वाले जो सुख है, जो निराकार ब्रह्म जो सुख मिलता है किसी आत्मा को, उससे सैकड़ों करोड़ों गुना जो ज़्यादा कंडेंस्ड सुख है वो है भक्ति का सुख। तो राम का मतलब वास्तव में ये है। साथ ही एक और मतलब जो दिया गया है कुछ आचार्यों द्वारा, वो है जब हम बोलते हैं रा, तो सारे सिन मुंह से निकलते हैं, तो वापस मुंह में ना घुस जाए तो म, म, Ram, so sin come out but they don't enter in.
अच्छा।
So Ram, ये भी एक मतलब है।
nice.
एक और शास्त्र मतलब आता है राम का मतलब, Ram is also name of Krishna. तो रा का मतलब राधा, म का मतलब Madhusudan.
O.
So Ram, in case you want to call energy and energetic together, then also we can say Ram. So Radha and Madhusudan. So ये डिफरेंट डिफरेंट नाम है। इसलिए कभी कभी जैसे यशोदा मैया when she would call out, she would say Ram Balram, Ram Balram, because Ram is also name of Krishna. तो पर, पर यस, राम का वैसे मतलब जो है वो है आध्यात्मिक आनंद, और वो तब आता है when we are in touch with the spiritual potency, the bhakti potency of God. भगवान की कई पोटेंसीज हैं, उनमें से एक पोटेंसी है भक्ति पोटेंसी। सो उसका अनुभव हम कर पाते हैं।
तो हम जब भी चांट करते हैं हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण करे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, वो हरे राम हरे राम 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 हरे हरे क्यों चांट करते हैं उसमें?
ऐसे उसमें क्या है, डिपेंड करता है आपके इष्ट देव कौन है।
क्योंकि चैतन्य महाप्रभु ने ये पॉपुलराइज किया था, तो, तो उन्होंने तभी क्यों सोचा था ऐसे?
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। या ऐसे होता है क्या है कि ना आपके इष्ट देव क्या है उस हिसाब से आपके मंत्र का मीनिंग आपको प्रकाशित होता है। अगर तो आप राधा कृष्ण भक्त हैं तो आपके लिए राम का मतलब है राधिका रमन राम। और अगर आप भगवान श्री रामचंद्र जी के, जो कि अयोध्यापति राम हैं, सीतापति राम हैं, दशरथ नंदन राम हैं, तो फिर उसमें हरे का मतलब हो जाएगा सीता और राम का मतलब हो जाएगा रामचंद्र वास्तव में। तो इसीलिए मंत्र जो है वो एक पर्टिकुलर रियलाइजेशन आपको रिवील करते हैं कि आपके इष्ट देव कौन है, लाइक दैट। तो इसलिए मंत्र में एक्चुअली जो जान आती है वो नाम से ही आती है। नाम के आगे जो शब्द लगे होते हैं अहम त्वम नमामि, इनसे जो है एक पर्टिकुलर पोटेंसी भी डिराइव। और साथ ही हम आपके इष्टदेव को पे जो फोकस करेंगे ना, सो नाम फिर आपको आपके इष्टदेव के दर्शन कराएगा।
वेरी इंटरेस्टिंग।
तो कृष्ण या फिर राम।
तो आप ये हरे कृष्णा महामंत्र को, अगर मैं राम भक्त हूँ तो उसके नज़रिए से अगर आप उसको ब्रेक डाउन कर सकते हो, हरे कृष्णा मंत्र को राम भक्त के नज़रिए से।
हाँ, हाँ। या, या देखिए, वैसे तो अगर कोई राम भक्त भी है वो भी अगर हरे कृष्ण महामंत्र करता है, नहीं हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, उसको पूर्ण रूपेण सिद्धि प्राप्त होगी साकेत धाम में, having spiritual form, spiritual relationship with Lord Shri Ramchandra, वो सब उसको रिवील होगा अगर वो हरे कृष्ण महामंत्र भी लेता है तो। क्योंकि हरे कृष्ण महामंत्र can see oh this person is a devotee of Ram, और ये राम भक्ति में ऐसा मंत्र जप रहा है, डन। ऐसे में अगर वो हरे राम पहले करता है, हरे कृष्ण बाद में करता है, तो भी कोई दिक्कत नहीं है, बिकॉज नाम में ऐसे कोई रूल होता नहीं है। रसगुल्ले को आप नॉर्थ ईस्ट से पहले खाओ या साउथ वेस्ट से बाद में खाओ, सर रसगुल्ला तो रसगुल्ला ही है, रसीला है, हाँ जी।
रसी लेना है आपको।
तो इसीलिए नाम में कुछ कई लोग जैसे कॉन्फ्लिक्ट में आते हैं कि हरे राम पहले हरे कृष्ण बाद में, हरे कृष्ण पहले हरे राम बाद में, कि मे बी राम भक्तों के लिए हरे राम पहले, कृष्ण भक्तों के लिए हरे कृष्ण पहले।
सर आप कोई भी नाम ले सकते हो। फिर आप जो इष्ट देव का स्मरण करके फिर आप जब नाम लेते हैं ना, फिर नाम प्रभु उसी हिसाब से फिर आपको दर्शन कराते हैं, चाहे आप उनके नाम के, फिर रूप के, उनके गुण के, उनकी लीलाओं के। तो इसी सीक्वेंस में रेवोल्यूशन होता है स्पिरिचुअल परफेक्शन का। पहले नाम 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 नाम, फिर नाम रूप नाम रूप नाम रूप, फिर नाम रूप गुण, नाम रूप गुण, नाम रूप गुण, फिर नाम रूप गुण लीला, नाम रूप गुण लीला। इन दिस वे पर यस एक चीज़ जो कॉमन रहती है वो है नाम। तो इससे नाम से ही बाकी एस्पेक्ट्स जो है भगवान के रिवील होते हैं।
या आप ब्रेक डाउन कर सकिए नाम रूप गुण लीला वो क्या है?
हाँ जी, मतलब इस सीक्वेंस में आपको रेवलेशन होगा।
मतलब एक
आई स्टार्ट विद नाम नाम नाम, अभी रूप नहीं हो रहा, नाम, बट नाम I am very sincere, मैं लगा रहता हूँ सेवा भावना के साथ।
आ,
And then what happens then नाम रिवील्स अ रूप ऑल्सो। ओके नाउ नाम भी है, रूप भी है, नाम भी है, रूप भी है, वाओ दैट्स सो नेक्टेरियन। और अभी भी मैं लगा हुआ हूँ। सो नाम रूप अब गुण, सो इस रूप के साथ भगवान के और गुण भी और रिवील होने शुरू हो जाते हैं। Wow that's that's so sweet, that's amazing, that transcendental. Okay नाम रूप गुण लीला लीला, सो गुण के साथ फिर लीला भी प्रकाश होती है। तो इस प्रकार, लेकिन नाम remains always common among all of them. So इसलिए नाम के बिना जो है दर्शन होने वाले नहीं। कोई बोलो बोले कि हाँ दिखाओ कहाँ है भगवान, कहाँ है, show me God. Sir there is a process, if you follow the process you can have darshan of God face to face, just like I am having darshan of Harshal. इस तरह से face to face we can have darshan of God, but this is a process.
Um, अभी history पे आते हैं वापस, भगवान श्री राम की history पे, तो कौन सी सदी में आए थे वो?
हाँ जी, यस, हाँ जी। देखिए वैसे तो भगवान जब आते हैं तो भगवान त्रेता युग में आते हैं, पर है, हर त्रेता युग में नहीं आते। इसके लिए मैं डिटेल कैलकुलेशन में नहीं जाऊँगा, नहीं तो हमारी ऑडियंस बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाएगी। लेकिन ना आ, आ, सा, वह चार युग होते हैं, सतयुग, त्रेता, द्वापर, कलयुग। तो छठे मनवंतर का जो त्रेता युग आता है उसके अंदर वास्तव में आते हैं वो। तो इसीलिए रामचंद्र जी का आना भी बहुत रेयर है। हम सोचे राम जी अंदर जी हर त्रेता में आते हैं, हर त्रेता में नहीं आते एक्चुअली। तो इसीलिए हम लोग आ, अगर कभी आ, राम भक्ति कर पाते हैं, we should know that Ram ji comes in different Tretas. इसलिए इवन जो रामचरितमानस भी है उसके अंदर राम जो कथा है और वाल्मीकि Ramayan में जो कथा है, हम देखते हैं कुछ डिफरेंसेस भी आते हैं, because एक किसी कल्प की है, एक दूसरे कल्प की है। So Ram, but Ram ji comes in one day of Brahma ji, which is very big period actually. मैं यहाँ नहीं बताऊंगा, मतलब वो कैलकुलेशन बड़ी कॉम्प्लिकेट हो जाएगी सुनने वालों के लिए। बट यस आउट ऑफ अभी अगर कैलकुलेट करें तो करीब एक करोड़ इक्यासी साल, इक्यासी लाख साल पहले जो त्रेता युग था उसमें श्री रामचंद्र जी आए थे। And then he rules the planet for eleven thousand years, ग्यारह हज़ार साल तक वो रूल भी करते हैं, क्योंकि त्रेता युग में people used to live for this many years. सतयुग में लोग एक लाख साल जीते हैं, फिर डिवाइड बाय टेन त्रेता, त्रेता में, फिर divide by ten ten thousand years in Dwapar, फिर डिवाइड बाय टेन यानी कि सौ।
कलयुग। फिर और कम होता है तो आजकल सत्तर अस्सी पे बात चल रही है आजकल। So in this way Lord Shri Ramchandra he appeared. But yes, भगवान वैसे साकेत धाम में है in the spiritual world, spiritual sky के अंदर, वहाँ पर उनका साकेत धाम है। And then from here there he comes to this Ayodhya. So ये अयोध्या भी स्पिरिचुअल है, वो अयोध्या भी स्पिरिचुअल है। दैट्स लाइक एन एम्बेसी। जैसे यूएसए तो वहाँ पर है लेकिन उसकी एम्बेसी यहाँ पर होगी, उस प्रकार से स्पिरिचुअल वर्ल्ड भी है, वहाँ पर साकेत धाम भी है where Lord Ram is doing Nitya Leela, but he also comes to this Ayodhya Dham which is expansion of that Saket Dham, और यहाँ पर वो लीला करने के लिए आते हैं। फिर लीला यहाँ समाप्त भी करते हैं कि ओके वो सरयू नदी में जाएँगे and then Lakshman ji would take the form of Anant Shesh, Ram ji is there as a form of Vishnu, Mother Sita is there in the form of Lakshmi, और इस तरह से and then this entire entire जो है सारे अयोध्या वासियों के साथ again they go back to Saket Dham. तो भगवान का यहाँ पर आना और जाना इस प्रकार से लगा रहता है। तो साकेत धाम में in the spiritual sky is Nitya Leela, और यहाँ पर है, यहाँ पर ओकेजनल पास टाइम्स होते हैं भगवान के।
तो प्रभु जी एक सवाल है मुझे, ये थोड़ा ऑफ बीट ले रहा हूँ। आपने कहा त्रेता युग में मनुष्य रहते थे ग्यारह हज़ार सालों के लिए, दस से ग्यारह हज़ार सालों के लिए।
दस हजार सालों के लिए, यस।
तो जो नॉन बिलीवर्स है या जो मुझे सवाल पूछेंगे वो पूछेंगे कि ये मतलब हम कैसे कह रहे हैं, बिकॉज ये तो मॉडर्न साइंस में तो लिखा ही नहीं है या दिखा भी नहीं है, तो हम इतनी कॉन्फिडेंस के साथ कैसे कह सकते हैं ये दस हज़ार सालों के बारे में?
हाँ जी, हाँ जी। पहली बात तो क्या है, मॉडर्न साइंस जो है ना अपने आप में हम सोचें we can use it as a testing criteria to conclude about spiritual reality, वो हम कर ही नहीं सकते एक्चुअली। मॉडर्न साइंस जो है अगर हम देखें ना, it deals with gross matter, gross matter, not even subtle matter. Subtle matter में आता है मन, बुद्धि, अहंकार। अहंकार के बारे में किसी साइंटिस्ट से पूछ लो व्हाट इज ईगो, पर ईगो होती कि नहीं होती? बिल्कुल होती है जी, कुछ लोग तो भरे हुए हैं ईगो से, पर ईगो आप देखो कहीं पीरियोडिक टेबल में नजर नहीं आती। इंटेलिजेंस, माइंड, मैं ब्रेन की बात नहीं कर रहा, ब्रेन तो इवन डेड बॉडी में भी होता है, but you don't say oh that's a very intelligent dead body. Brain है उसके अंदर लेकिन बुद्धि नहीं है उसके अंदर एक्चुअली। सो बुद्धि, मन, अहंकार, ये तीन जो है मैटर है, पर इसके बारे में आज मॉडर्न साइंस को कुछ नहीं पता। फिर स्पिरिट के बारे में तो फिर और नहीं पता, बिकॉज ये और ज़्यादा सूक्ष्म है एक्चुअली। तो मॉडर्न साइंस को कॉन्शियसनेस के बारे में नहीं पता। Consciousness still a question mark. आज भी हम ढूंढ रहे हैं कि ना कॉन्शियसनेस भला क्या होती है, चेतना, फीलिंग्स, इमोशंस, क्योंकि केमिकल से तो आते नहीं है, डेड बॉडी में सारे केमिकल्स हैं जो मेरे में, पर who like to marry a dead body, who like to talk to dead body?
आपके एक्सपीरियंस से इज़ देयर एनी डायरेक्शन कि हम फिगर आउट कर सकते हैं ये सब चीज़ों के बारे में, spirit Consciousness, any parameters?
हाँ एग्जैक्टली। एक्चुअली क्या है, मॉडर्न साइंस जो है ना, because it deals with only gross matter, तो इसलिए हम उसको क्राइटेरिया नहीं बना सकते कि ना हम जान लेंगे। नहीं नहीं, जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर कोई मैकेनिक्स की बात करें, सर क्वांटम मैकेनिक्स में अलग लॉज लगते हैं। मैं force is equal to mass into acceleration मैं क्वांटम मैकेनिक्स में कैसे लगा दूँगा? मैं यहाँ जो मैकेनिक्स उसमें लगाऊँगा, राइट? तो इसलिए वहाँ अलग लॉज चलते हैं। उस तरह से spirituality के अंदर आपके अलग लॉज चलते हैं एक्चुअली। तो सोचा हम यहाँ के लॉज से उसको जज करेंगे, नहीं कर सकते एक्चुअली। हमारी नॉलेज लिमिटेड है, हमें इस बात को स्वीकार करना पड़ेगा। तो हमें सटल मैटर के बारे में नहीं पता, स्पिरिट के बारे में नहीं पता, सुप्रीम स्पिरिट के बारे में तो एब्सोल्युटली हमें कोई आइडिया ही नहीं है। तो ये तो कोई मान लो कोई बच्चा हो पाँच साल का और उसने अभी भी सीखा है बेसिक अलजबरा और उसको हमने इंटीग्रेशन का साइन दिखा दिया, उसके लिए इंटीग्रेशन का साइन सांप है। कहते हैं मैथ्स में आप हमें सांप क्यों दिखा रहे हो बेटा, ये सांप नहीं बेटा, ये इंटीग्रेशन है, हम कैसे विश्वास कर लें, बच्चा है ना वो। तो इसलिए नॉलेज का क्योंकि लेवल अगर आपका नीचे होता है then you can't understand the subtle realities actually. तो कोई बोले आप दस हज़ार साल कोई कैसे जी सकता है, सर आपकी नॉलेज अभी इतनी है because you dealing with gross matter only. उसमें भी आज एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं लोग, पी एच डीज कर रहे हैं, उसमें भी आज हमारी महारत नहीं है सच। जैसे एक समय गाँव था, वहाँ पर एक रेडियो था और रेडियो था तो उन्होंने कहा ई का है भैया, कहता पता नहीं का है। तो उसमें किसी ने नौ नौ घुमा दी तो उसमें से गाना बजना शुरू करता है, ई का ईमा ईमा आवाज़ कैसे आ रही है, कोनो चुड़ैल है। और फिर उन्होंने लठ लिया, लठ लेके उसको मार दिया, ई तो आ चुड़ैल की कमरिया पे पड़ी ना तभी तो उसका उसने दुआ लठ मारा, उसको मार दिया।
नेट नेट नॉलेज गैप है अभी।
एग्जैक्टली
ओके, वापस आते हैं भगवान श्री राम पे, अयोध्या पे उस टाइम पे अगर आपकी रीडिंग के हिसाब से अगर आप थोड़ा समझा सकते हो उस टाइम पे अयोध्या में माहौल कैसा था और भक्ति कैसे फैल रही थी वहाँ पे और क्या मूड था अयोध्या में?
yes. It was a great festivity. Reason में क्या दशरथ महाराज के पास सब कुछ था, but he had no son. उनकी बेटी थी शांता, यहाँ जगह कुछ जगह बताया गया शांति। तो उन्होंने कहा बेटिया तो है लेकिन राजपाट संभालने के लिए तो बेटा चाहिए, although I love my daughter. तो रोमपद महाराज करे थे, उन्होंने कहा ठीक है मेरे को बेटी दे दो, बेटी you know मेरे को तो मेरे पास बच्चा ही नहीं है। सो, तो उन्होंने प्रेमवश अपनी बेटियाँ दे दी थी रोमपद महाराज जी को शांति। अब लेकिन उनके पास तो बच्चा नहीं है, ही वांट्स अ सन। तो उसके बाद फिर उन्होंने पुत्र कामेष्टि यज्ञ किया था। पुत्र कामेष्टि यज्ञ करने की मैं बड़ी लंबी स्टोरी है उसमें किस प्रकार से उसमें ऋष्य श्रृंग नाम के व्यक्ति हैं जिन्होंने कभी स्त्री का चेहरा नहीं देखा था टिल ही गॉट मैरिड तब तक, और ऐसा व्यक्ति ही पुत्र कामेष्टि यज्ञ कर सकता था। फिर बड़ी मुश्किल से उनको वो मिले, मैं उस स्टोरी में नहीं जा रहा because it is very long story. उसके बाद जाके फिर यज्ञ पुरुष हुए। यज्ञ पुरुष ने के हाथ में बड़ा सा घड़ा था, उसमें खीर थी एज प्रसाद। तो उन्हें फिर ये बड़ा सा मटका पकड़ाया तो दशरथ महाराज को फिर मटका छोटा हो गया। उसके बाद फिर ये तीनों रानियों ने आ, इस खीर को प्राप्त किया। इसमें जो आधा था फिर कौशल्या मैया ने पाया और वन फोर्थ वन फोर्थ मिला सुमित्रा को और कैकेयी को। कैकेयी ने भी अपना पाया आधा और आधा दे दिया सुमित्रा को, यानी सुमित्रा के पास अपना खुद का वन फोर्थ भी है और साथ ही वन एट्थ भी आ गया। तो इस तरह से कैकेयी के यहाँ हुए फिर भरत जी, कौशल्या में क्या हुआ है राम जी, और सुमित्रा जी के यहाँ पर हुए वन एट्थ से शत्रुघ्न और वन फोर्थ से लक्ष्मण, जो कि आगे जाके लक्ष्मण अब सेवा करेंगे राम जी की और जो शत्रुघ्न हुए वो सेवा करेंगे भरत जी की।
तो इसलिए बहुत ही आनंद का माहौल था। सबसे ज़्यादा खुश जो थी वो सुमित्रा थी। एक्चुअली सुमित्रा ने कहा मेरे दोनों बच्चे सेवक बनेंगे, एक राम की सेवा करेगा, भरत की सेवा करेगा। तो ये ये भक्ति की फीलिंग है। जितना ज़्यादा आप सेवक होते हैं उतना ज़्यादा अपना सौभाग्य मानते हैं। दास दास अनुदास। तो इसलिए इतना हर्षोल्लास का समय था, सबके सब बहुत आनंद में थे और चारों बच्चों में बहुत ही ज़्यादा प्यार है आपस में, चारों आपस में खेलते हैं। एक समय ऐसा हुआ था कि ना चारों बच्चों को क्रेडल में ला लिया था, राम, लक्ष्मण, भरत और शत्रुघ्न, चारों अलग अलग क्रेडल में, बट they are वीपिंग। बच्चे चुप ही नहीं हो रहे जी, क्या किया जाए? तो वशिष्ठ मुनि ने क्या किया, लक्ष्मण को लिया, राम जी क्रेडल में डाल दिया, शत्रुघ्न को लिया, भरत जी क्रेडल में डाल दिया। अब चारों बच्चे खुश हो गए। तो अब सबको पता लग गया ओके असल में जोड़ी इनकी ऐसे ही है, राम और लक्ष्मण की, भरत और शत्रुघ्न की। साथ ही यहाँ मीनिंग क्या है चारों भाइयों के होने का, राम, लक्ष्मण, भरत और शत्रुघ्न, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष। धर्म is represented by Ram, so धर्म अर्थ इज लक्ष्मण। अर्थ को लगाना चाहिए धर्म की सेवा में, that means to spread and educate religiosity. Okay, now काम इज शत्रुघ्न एंड मोक्ष उसको रिप्रेजेंट करते हैं भरत। सो यानी कि जो इच्छा होनी चाहिए, कामनाएं होनी चाहिए, किसके लिए होनी चाहिए? मोक्ष की होनी चाहिए। मोक्ष का मतलब बेसिकली भगवान की सेवा में लगना। मोक्ष doesn't mean just I am floating around in निराकार, to serve the Lord eternally, that is moksha. तो इच्छाएं हों, यानी काम should be directed towards moksha and arth should be directed towards dharma. So Lakshman in service of Ram, Shatrughan in service of Bharat. So Ram, Lakshman, Bharat and Shatrughan, इस तरह से चारों भाइयों की जोड़ी है। So that's the meaning of their names actually. खैर मीनिंग खैर और अलग है। Lakshman means the one who has Lakshmi of seva, क्योंकि वो राम जी की सेवा की लक्ष्मी उनके पास। अगर देखा जाए वैसे उनके पास he doesn't have external opulence कि उनके पास कोई लक्ष्मी हो, but actually he has wealth of service, so his name is Lakshman. Bharat का मतलब है जो भार सहेगा फिर भी सेवा करता रहेगा। सो ही उनके पास भार था फॉल्स एलिगेशंस का, कि इसकी वजह से राम को वनवास हुआ है। अरे मैंने क्या किया है, ये तो सब कह कह का क्या कराया था। सो फॉल्स एलिगेशंस का भार लेने के बावजूद भी yet he is engaged in seva, so is Bharat. और शत्रुघ्न, शत्रुघ्न मतलब the one who conquers the enemies. अब ऐसे कोई Ramayan पढ़ना कहता है लेकिन इनकी कोई वॉर तो हुई नहीं, so how come he is conquering you know a battle. तो कौन सी बैटल लड़ी भला शत्रुघ्न ने? Shatrughan was also attracted to service of Ram. ने कहा नहीं, but I would be servant of the servant. Bharat is in love with Ram, so I will be servant of the servant, तो I will be servant of Bharat. So ये जो बैटल थी उनकी, he was victorious in this battle. So इसलिए उनका नाम है Shatrughan. And these are eternal names of the four divine brothers.
So these four divine brothers, इन चार चारों के बीच में जब भी उनका चाइल्डहुड था, बच्चे थे, तभी उनके ग्रोइंग अप ईयर्स में से कुछ ऐसी इंटरेस्टिंग कहानियाँ हैं जो ये बॉन्ड को और थोड़ा गहरा करती है।
या ऑफ कोर्स ऐसी चारों जो भाई हैं उन्हें बहुत प्यार है आपस में। And once they were playing with mud, ये चारों भाई आपस में मड में मतलब कीचड़ बना करके, और चारों भाई पूरे लथपथ हो रखे हैं। अदरवाइज सबके कॉम्प्लेक्शन भी अलग अलग हैं। जैसे Ramchandra ji is greenish in complexion, Lakshman ji is whitish in complexion, Bharat ji सांवले रंग के हैं, और इस प्रकार से जो शत्रुघ्न है he is also having greyish complexion. तो सबका अलग अलग कॉम्प्लेक्शन है। पर जब चारों भाई जब खेल रहे थे तो कीचड़ से बिल्कुल लथपथ से, तो तब उस वक्त सुमित्रा, कैकेयी और कौशल ने कहा देखो अभी तो पहचान में नहीं आ रहे कौन राम है, कौन लक्ष्मण है, कौन भरत और कौन शत्रुघ्न है। तो अभी तीनों अभी हंसी रही थी, तो चारों भाइयों ने कहा अरे माएँ, हमारी माएँ खड़ी हुई हैं, चलो इनको भी लपेटे में लेते हैं। एंड देन उन्होंने उनको ही मड में ले लिया। And then now out the three mothers nobody could recognise इनमें से कौशल्या कौन है, इसमें सुमित्रा कौन है, इसमें कैकेयी कौन है। But they are having such good time. But एक व्यक्ति था who was really getting burnt in envy seeing them happy. Who was that? The personal consultant of Kaikeyi, और उनका नाम है मंथरा। मंथरा दूर खड़ी खड़ी जो है बहुत दुखी हो रही थी। तो राम जी ने कहा हम्म भाई हम लोग यहाँ आनंद में हैं और ये बेचारी दुखी हो रखी है। तो राम जी ने कीचड़ बना करके बॉल बनाई, उसको भी उसमें मारा, तो वो भी कीचड़ में लथपथ हो गई। Of course she could not take it. होता क्या है, जो व्यक्ति बहुत नेगेटिव होता है ना, वो खुशियों में भी नेगेटिव सोच रहा होता है, क्योंकि we are driven by our own minds. So जो मंथरा है, she is driven by her by her own darkness, वो अपने खुद के अंधकार से जूझ रही है, इसलिए आनंद के माहौल में भी वो नेगेटिव ही है। तो मंथरा से हमें प्रेरणा लेनी चाहिए। We should take inspiration from Sumantra. Sumantra is minister who was very loyal to Lord Ram. तो ऐसे व्यक्ति से हमें इंस्पिरेशन लेनी चाहिए। But yes, the four brothers were always there with each other. और साथ ही चारों भाई इनको छोड़ करके आए दशरथ जी वशिष्ठ मुनि के आश्रम में कि अब आप ना इनको ट्रेनिंग दीजिए। तो वशिष्ठ मुनि का ठीक है अब आप जाइए यार, लेकिन मैं देखूँ तो सही मेरे बच्चे कैसे परफॉर्म करते हैं, क्योंकि ना अगर बच्चा अगर राइट हैंड से धनुष उठाता है ना, कहते हैं अरे क्षत्रिय नहीं है यार, क्योंकि बच्चा नेचुरली अगर लेफ्ट हैंड से उठाया है, इसमें क्षत्रिय का खून है। सो जस्ट वांट टू सी कि ना मेरे बच्चों में कितना क्षत्रित्व है। कहा नहीं लेकिन आपको जाना होगा। कहते पर मैं पिता हूँ, I have the right to see कि बच्चे मेरा कैसे परफॉर्म करते हैं गुरुकुल के अंदर। यार, बिल्कुल जी, हर पिता को ये अधिकार होता है, लेकिन आ, हर पिता को अपने बच्चे जो है खीर खा के नहीं मिलते, अपनी पत्नियों को खीर खिला के नहीं मिलते, तो ये आपके बच्चे थोड़े स्पेशल हैं, इसलिए यू हैव टू गो। तो दिल पर पत्थर रख करके फिर दशरथ महाराज जी चले तो गए। उसके बाद फिर वशिष्ठ मुनि ने चारों भाइयों की परिक्रमा की और परिक्रमा करके उनको दंडवत प्रणाम किया। कहते हैं प्रभु ये लीलाओं में आप हमें आप गुरुजी का रोल तो दे देते हो, पर गुरुजी होकर के हमारा हमारी नॉलेज कहाँ से आती है, आप ही तो आती है। तो लीलाओं में हालांकि मैं ये रोल कर रहा हूँ that I playing the role of a guru, आप लोग नीचे बैठे होगे, मैं आपको शिक्षा दे रहा हूँ, पर मैं जो दे रहा हूँ शिक्षा ये आप ही से आ रही है, मेरा रेगुलेटर तो आपके पास ही होगा। तो इसलिए ये सेवा मैं अच्छे से कर सकूँ इस लीला के अंदर गुरुजी होने की, ये सेवा मैं अच्छे से कर सकूँ, इसका आशीर्वाद दीजिए। तो इसलिए अगर कोई ये सोचे कि ना ये भगवान कृष्ण भी सांदीपनि मुनि के पास जाते हैं और चार भाई भी तो गए वशिष्ठ मुनि के आश्रम में, ये जाते हैं as a matter of leela, not that they lack some knowledge, वो अपनी इग्नोरेंस को दूर करने जा रहे हैं, ये लीला में होता है उनका। तो इस तरह चारों भाई गए and all all the four of them are Vishnu तत्व, that means they are godly. इनमें से कोई मनुष्य नहीं है कि मनुष्य है कोई भरत बना हो ना, ऐसा नहीं है। All the four are Vishnu तत्व, they are godly in their constitution. So और इसके बाद फिर ऑफकोर्स इनके पर्सनल जो इंटरेक्शंस हैं they are really awesome. Like Ramcharit Manas बताती है कि राम जी की महिमा का जो सरोवर है उसमें जो चार कमल खिले हुए हैं वो है राम, लक्ष्मण, भरत और शत्रुघ्न। और इन चार कमलों के ऊपर जो भंवरे मंडरा रहे हैं वो है वो भक्त जो कभी इसके चरित्र में रस लेते हैं तो कभी राम जी के, तो कभी लक्ष्मण के, कभी, तो कभी भरत के, तो कभी शत्रुघ्न के। अलग अलग लोटस में, यानी कि अलग अलग जो चारों भाई हैं उनके चरित्र में का जो रस है उसका आस्वादन करते हैं, बिकॉज उनकी mutual interactions are so sweet. तो यस, बट यस व्हाट, पर लेकिन राम जी की महिमा का जो सरोवर है उसकी आ, उसकी जो सुंदरता है वो चारों भाइयों से, ये चार जो कमल खिले हुए हैं।
हम्म हम्म।
यस,
ये सब जो आप बता रहे हो, कोई नॉर्मल व्यक्ति हो जो अयोध्या जाना चाहते हैं अभी इस साल में, Ramayan उन्होंने पढ़ी हो, और क्या पढ़ना चाहिए उन्हें?
एक्चुअली Ramayan के जो दो तो जो प्रकरण है बहुत ही फेमस है। एक तो रामचरितमानस है विच इज़ वेरी फेमस, एक तो अवधी भाषा में है, सरल भाषा में है, और साथ ही जो रामचरितमानस है ना उसका जो जो मेन कैरेक्टर है इज़ नॉट राम है, ऐसा कैसे, नाम तो ये रामचरितमानस, पर एक्चुअली उसमें जो हीरोज़ हैं ना आर द राम्स डिवोटीज़, इसलिए उसमें ना रस ज़्यादा लोगों को फील होता है रामचरितमानस के अंदर। उसके अंदर दस हज़ार टेन थाउजेंड वर्सेस, तो रामचरितमानस पढ़ सकते हैं। साथ ही पढ़ सकते हैं वाल्मीकि जी के Ramayan,
Ten thousand ten thousand verses in Sanskrit, अवधी भाषा।
नो अवधि भाषा, हाँ अवधि भाषा के अंदर है। और जो वाल्मीकि Ramayan है उसके अंदर है twenty five thousand, twenty four thousand verses, और ये संस्कृत के अंदर है। यस, और वाल्मीकि Ramayan के जो हीरो हैं वो है Ramchandra ji, and of course devotees are also there. So दोनों ही बहुत फेमस है, दोनों ही आप पढ़ सकते हैं, both of them are available. तो जितना ज़्यादा पढ़ेंगे, कॉन्टम्पलेट करेंगे, और बहुत सुंदर कथाएं भी हैं Ramayan के ऊपर। मैं मैंने भी एक ट्वेंटी फाइव लेक्चर की सीरीज़ दी थी ड्यूरिंग कोविड कि ये लोग घर बैठे हैं तो ठीक है थोड़ा राम जी के बारे में सुने। So I had this twenty five lecture series that's available on YouTube free of cost, people can listen to that. So और इसके अलावा कंब Ramayan भी है जो कंब ऋषि ने लिखी थी, कंबन ऋषि ने। इसके अलावा आध्यात्म Ramayan भी है जो कि वेद व्यास जी ने लिखी है। तो इस तरह से there are different versions of Ramayana which people can read and contemplate.
hmm. और जैसे श्री कृष्ण ने भगवत गीता दोहराई थी लोगों के लिए as a book of life वैसे भगवान श्री राम ने कुछ ऐसी बुक ऑफ लाइफ लिखी है?
हाँ हाँ। हाँ हाँ। एक्चुअली रामचंद्र जी ने कोई ऐसे बुक ऑफ लाइफ नहीं दी, पर उनका जीवन ही बुक ऑफ लाइफ है। एक्चुअली भगवान श्री कृष्ण जो हैं <clears throat> he does everything very godly, so you can't really imitate. क्या इमिटेट करें भाई? गोपियाँ कितनी इनकी, दस हज़ार करोड़ गोपी, कौन इतनी गर्लफ्रेंड रख सकता है भाई? तीन गर्लफ्रेंड रखने के बाद तो डायरी मेंटेन करनी पड़ती है भाई, रीटा, सेन्यूरीटा, कमला, कौन किसका भाई है कौन। दस हज़ार करोड़ गोपियाँ हों, सोलह हज़ार एक सौ आठ पत्नियाँ हों, विश्वरूप भी दिखाते हैं, गोवर्धन उठा लेते हैं ये। कहते भाई इनसे हम क्या सीख सकते हैं भगवान कृष्ण से? कहते हैं ये इनके व्यवहार से आप कुछ नहीं सीख सकते, because he does everything at the level of God, behaviour उनका गॉड के लेवल का ही है। तो फिर उनसे क्या सीखें फिर? कृष्ण भगवान से ना उनकी वाणी भगवद गीता सीख लो, दैट्स इट, वो हमारे लिए। हाँ अच्छा, भगवान Shri Ramchandra, Ramchandra ji enacts the teachings, ideal brother, ideal husband, ideal son, ideal master, हर तरह से आइडियल है वो। तो उनके चरित्र से बहुत कुछ सीखने को, जिस तरह से वो डीलिंग्स करते हैं हर एक के साथ, इट्स रियली ऑसम। चाहे वो अगर निषाद राज है, निषाद राज से अगर वो हेल्प लेते हैं, अगर वो वनवासी वेश लेते हैं और साथ साथ में अपनी जटाएँ बनाते हैं उनसे गोंद दे करके, उस वक्त कहते हैं आपसे मैं कभी नहीं कहूँगा कि हम लोग चार भाई हैं, मैं हमेशा कहूँगा हमसे हम पांच भाई हैं। वाह, व्हाट अ डीलिंग। और को बोले भी ऊंची जाति नीची जाति वैदिक कल्चर में, नेवर एवर ही सेइंग आज से हम पांच भाई हैं। And we when he meets Vibhishan, he says अब से हम, मैं कभी नहीं बोलूँगा हम लोग चार भाई हैं, अब से हम छः भाई हैं। वो निषाद राज भी है, now Vibhishan you are also my brother. But dealings, awesome dealings actually. तो इसलिए भगवान श्री रामचंद्र जी की वाणी से भी सीखते हैं नो डाउट, लेकिन एक्चुअली उनके व्यवहार से बहुत कुछ सीखने को है। भगवान श्री कृष्ण की उनके वाणी ही है, व्यवहार से कहते हैं सर कुछ नहीं सीख सकते, जो करना है वो उनका गॉडली लेवल पे है, हम इंसान के लेवल पे हैं, हाँ वो अलग ही लेवल है उनका।
उनका लेवल ही अलग है कुछ।
तो इसीलिए we can't really enact what he does, but we can follow what he speaks. पर राम जी के केस में we can actually follow what he does.
उनके व्यवहार से एज अ ब्रदर कोई क्या सीख सकता है?
As a brother he is very caring, very caring. और आ, हम देखें Lakshman, although he always has a feeling कि ना मैं राम जी की और अच्छे सेवा कर सकूं, but he never complains to Lakshman, Lakshman what kind of assistant you are, never ever, never ever. और जिस तरह से भरत से मिलते हैं, जो भगवान श्री रामचंद्र वापस आ रहे हैं, उनको सबसे ज़्यादा एंग्जाइटी इसी बात की है कि भरत ने बोला था चौदह साल से अगर एक दिन अगर एक्स्ट्रा हुआ, I give up my life. तो वो एंग्जाइटी में that this is the last day, अभी सीता मैया को अब छुड़ा चुके हैं वो, now we have to reach Ayodhya as soon as possible, क्योंकि एक दिन एक्स्ट्रा हुआ अगर, Bharat will give up his life. So he is thinking like that. तो इसलिए जब वो उतरते भी हैं, before meeting anyone else, he first goes and embrace Bharat. ये भरत जी के साथ उनका होता है। हाँ, और आ, साथ ही हनुमान जी को बोलते हैं कि ना जब बिफोर मीटिंग भरत कि देख कर क्या हो कि ना उनको बताना कि ना राम जी आ रहे हैं। उस वक्त भरत के एक्सप्रेशन देखना, अगर भरत दुखी हो रहा होगा ना, अगर उसमें कि राम अरे आ गए तो राम अच्छा खासा है तो राजपाट मेरा हो गया था, अब वापस आ गए, अगर हल्का सा खट्टास नजर आए ना तो फिर बता देना कि आने वाले थे फिर वो, लेकिन अब वो आगे कहीं और जाएंगे वो। और अगर वो इस पर खुश हो तो फिर आगे खबर देना कि okay I am coming. So he is so much so sensitive about, about Bharat. Of course Bharat ने तो आंसुओं से ही पहला अभिषेक तो राम जी का आंसुओं से हो गया भरत जी के। वाह, Bharat ji lived in a more humble way than Ram ji, क्योंकि राम जो है वो कहीं ना कहीं ज़मीन पे सोते हैं, तो मैं उनके सेम लेवल पे कैसे सोऊंगा। तो उन्होंने कुटिया बनाई आउटसाइड अयोध्या, अयोध्या के बाहरी पेरीफेरी पे उन्होंने कुटिया बनाई और कुटिया के अंदर गड्ढा खोद के रहे ताकि I should sleep on lower level than Ram. Ram ji तो ज़मीन पे सो रहे हैं, I am a servant. तो ऐसे करके भरत सोते हैं and he knows all of this. और साथ ही राम जी ये सोचते हैं कि ना जितने भी कांटे वगैरह होना, लीला शक्ति से उन्होंने कहा कि ना सब हटा दो, बिकॉज अगर भरत आ रहा है उसको कांटे हालांकि उनको चुभने का फर्क नहीं पड़ता because he is also God, पर उनको ये पता लगा ना कि यहाँ से राम जी गुजरे और यहाँ कांटे थे, ये देख के उनको बहुत दुख होगा। So he thinks about his brothers like this and he gave such a good hug to Shatrughan because he knows कि ना ये भरत है, ये शत्रुघ्न जो है ये मेरे सेवक का सेवक होने का भाव है इसका, और ये राम जी को बहुत प्रिय भाव है। तो इसलिए चारों भाइयों के साथ he has got such loving beautiful dealings. So वो देखिए, इनफैक्ट जितने भी माता पिता हैं अगर उनको वो चाहते हैं उनके बच्चों में आपस में प्यार बढ़े तो वैसे बोलेंगे थोड़ा प्यार भी आ करो, लड़ते रहते हैं, और माता पिता कभी कभी उनको गाली भी देते हैं, कुत्ते कहेंगे ना होता, बेवकूफ़ कहेंगे ना, दिमाग। Earlier parents used to teach कि ना बच्चों में भाई बहनों में प्यार कैसे हो, ये राम लक्ष्मण भरत और शत्रुघ्न के आपस में जो डीलिंग्स हैं ये बता करके बताते थे, ऐसे रहा करो तुम लोग, और बच्चों को इंस्पिरेशन मिलती है, वाओ व्हाट लव। लक्ष्मण जो कि चौदह साल सोए ही नहीं राम जी की सेवा में, सो, सो इंद्रजीत के तीर से जो लक्ष्मण जी का मूर्छित होना है वो राम जी की इच्छा से था। अदरवाइज इंद्रजीत हाँ, उसके बाण से लक्ष्मण जी बेहोश हो जाए, असंभव, लेकिन राम जी की इच्छा से था। उनको पता है मेरा भाई सोया नहीं चौदह साल मेरी सेवा में, इसलिए उसको थोड़ा रेस्ट करना ज़रूरी है।
अच्छा, पेरेंट्स के लिए एक थोड़ा ऑफ बीट क्वेश्चन है मेरा।
या
अगर मैं पेरेंट हूँ तो मतलब ये भरत भी राम जी की सेवा में, लक्ष्मण भी राम जी की सेवा में, शत्रुघ्न भरत की सेवा में बट एक्चुअली राम जी की सेवा में, तो अगर मेरे चार बच्चे हैं या दो बच्चे हैं तो कौन किसकी सेवा में होना चाहिए और मैं कैसे डिसाइड करूँ?
हम्म। हाँ, या हाँ, हाँ, या एक्चुअली आप देखिए जितने ब्रदर्स हैं ना उनका आपस में बहुत प्यार है, but keeping Ram in the centre. लेकिन बट राम इंश्योर्स कि ना इनका आपस में कभी भी कोई कॉन्फ्लिक्ट ना हो।
जैसे when Bharat was coming, <clears throat> अभी ये निषाद राज जी के यहीं पर थे, लेकिन देखना भरत अभी भरत आ रहा है अपनी सेना के साथ टू वेलकम एक्चुअली, पर लक्ष्मण को लगा ये आक्रमण करने आ रहा है कि ये निकाल तो दिया ही है, इसकी वजह से निकले ना। So he was ready to attack. और निषाद राज सोच रहे कि ये दोनों भाइयों ने तो ये नहीं सोचा मिलकर के राम जी को मार रहे हैं, और भरत और भरत जी यहाँ पर आ रहे हैं, और राम जी नोज की ना ये तो सबका मेरे से प्यार है, but they can be conflict. So Ram ji ने रिजॉल्व किया, एक मिनट एक मिनट रुको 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 रुको, Bharat actually is coming to welcome me. Lakshman को बताया कि लक्ष्मण भरत जो है दुश्मन नहीं है, वो कैकेयी का मन ऐसे फिर गया था पर भरत का नहीं, भरत मेरे से आज भी उतना ही प्यार करता है। भरत जी को बताया किस तरह से लक्ष्मण ने अपने सारे कंफर्ट्स को छोड़ा है, मेरे लिए अपनी पत्नी को छोड़ के आया, Urmila is still there in Ayodhya. इनको इनके बारे में बताया, इनको इनके बारे में बताया। तो इसीलिए कभी भी जो सबसे बड़ा भाई हो या बहन हो उसकी जिम्मेदारी है कभी भी कॉन्फ्लिक्ट ना आने दे। इसके ग्लोरिफिकेशन इसको बताएं, इसका ग्लोरिफिकेशन इसको बताएं, and God should be centre of these relationships, and then there is no conflict. तो इसलिए चारों भाइयों में कभी कॉन्फ्लिक्ट हुआ ही नहीं, although the centre was Shri Ramchandra. So Ramchandra ensured कि उनमें हमेशा प्यार बना रहे।
हम्म, तो जो सिबलिंग हो उसे वो क्वालिटीज़ लेनी है, और जो सिबलिंग वो क्वालिटीज़ ले ले फिर वो एक सेंटर बन जा जाता।
या हाँ, yes yes, that's true, that's true.
अभी भगवान हनुमान के बारे में आपने मेंशन किया।
हम्म
भगवान हनुमान कहते हैं कि कैसे कहना चाहिए हनुमान जी?
हम्म वैसे हनुमान जी बोलना चाहिए बिकॉज हनुमान जी खुद जो है अपने आप को यही मानते हैं मैं प्रभु का दास हूँ, सदा रहो रघुपति के दासा, तुम्हारे भजन राम को पावें। तो भजन जो करता है वास्तव में भगवान का दास है। तो हनुमान जी वैसे बहुत शक्तिशाली हैं, उनकी पावर के बारे में बताया जाता है दैट दस हज़ार अगर हाथी होते हैं तो वो एक, एक बल होता है वो एक गजराज में होता है, और दस हज़ार गजराज में जितना बल होता है उतना एक ऐरावत में होता है, और दस हज़ार ऐरावत में जितना बल होता है उतना बल एक इंद्र में होता है, और जितना दस हज़ार इंद्र में जितना बल है उतना हनुमान जी की छोटी उंगली में दम होता है।
अच्छा।
So Hanuman ji is very powerful no doubt, but he is servant of Shri Ramchandra. ये चीज़ भी है। तो इसे सदा रहो रघुपति के दास, उनकी भक्ति का जो रस है राम जी के साथ उसमें दास का भाव है और हल्का सा साख्य भाव भी है, यानी कि कभी कभी हल्का सा वो भगवान के साथ आमोद प्रमोद भी कर लेते हैं हल्का सा, पर प्राइमरीली उनका जो मूड है is that of a servant. So all is very powerful. हमने देखा है अक्सर कार्टून या मूवीज में दिखाते हैं वो सिक्स पैक वाले हनुमान जी, बाइसेप्स, ट्राइसेप्स, क्योंकि आम व्यक्ति को ये समझ में आता है जिसके पास बाइसेप्स ट्राइसेप्स हैं और वो सिक्स पैक है वो शक्तिशाली है, बट एक्चुअली हनुमान जी बहुत सुकोमल है, ऑल is very powerful.
हम्म, तो ये जो भाव होते हैं, दास्य भाव, साख्य भाव, और कौन से भाव होते हैं?
तो सबसे जो बेसिक भाव है वो तो है शांत रस, यानी कि द रस ऑफ एडमायरेशन, भगवान को एडमायर करना। जैसे प्रहलाद, प्रहलाद का जो रस है वो एडमायरेशन का है, मेरे प्रभु जो हैं इतने सुंदर हैं, एंड वो ग्लोरिफिकेशन करेंगे, दैट्स इट. इससे भी आगे जो आता है वो है दास्य रस। दास्य रस के अंदर ग्लोरिफिकेशन भी होता है, शांत रस की भी क्वालिटीज़ हैं, प्लस सर्विस भी है, which is there in Hanuman, कि मैं आपका सेवक हूँ। इसके ऊपर जो जो रस आता है वो आता है साख्य रस। साख्य रस के अंदर शांत रस भी है, दास्य रस भी है, प्लस क्वालिटीज ऑफ साख्य रस। जैसे अर्जुन, वो साख्य रस में
साख्य as as a friend of God.
as a friend, yes, as a friend. Friend भी दो दो तरह के फ्रेंड होते हैं। एक होते हैं थोड़े से ऐश्वर्य वाले फ्रेंड, मतलब कि विद ऑ एंड रेवरेंस, मित्रता है लेकिन ना उसमें एक औपचारिकता भी है। जैसे जामवंत जी, जामवंत जी का भाव राम जी के प्रति साख्य का है, लेकिन उसमें एक ऑ एंड रेवरेंस भी है उसके अंदर, वैसा वाला। और एक ऐसा भी दोस्ती होती है जिसमें कि ना कोई ऑ एंड रेवरेंस नहीं, जैसे कि सुबल सुदामा सखा जो है, श्रीदामा वृंदावन के अंदर कृष्णा सो रहे हैं, अगर रेस्ट कर रहे हैं, वो टांग पकड़ के खींच नीचे खींच देंगे, कहते कृष्णा तो सोता रहेगा, गैया कौन चराएगा, कोई ऑ एंड रेवरेंस नहीं, फुल ऑन खुल्लम खुल्ला चलते हैं, साख्य रस। इसके बाद फिर वात्सल्य रस भी आता है। वात्सल्य रस के अंदर जो है क्वालिटीज पिछले रसों की भी हैं, प्लस उसमें there is way desire to protect Krishna और प्रोटेक्ट, जैसे भगवान की रक्षा हो, जैसे कौशल्या मैया है, she thinks ना राम की रक्षा हो, तो रक्षा का भाव, हालाँकि भगवान को कुछ नहीं होने वाला है, तो प्रभु हैं, लेकिन वत्सलता के अंदर
आप में वात्सल्य रस है वैसा लगता है।
मेरा तो खैर, मैं तो खैर किसी रस में नहीं हूँ, मैं तो संसारिक व्यक्ति हूँ, I am just a practising sadhu, मैं तो किसी रस में नहीं हूँ। पर लेकिन हाँ, जो लोग सिद्ध हो जाते हैं वात्सल्य रस में ऐसे पेरेंटल लव, तो उसमें माता यशोदा जो है वो कृष्ण को टीका भी लगाएँगे, कृष्ण को नज़र ना लगे, या फिर कौशल्या मैया है वो भी आ, उनकी नज़र उतारती हैं कि राम मेरे राम को नज़र ना लगे। हालाँकि प्रभु को नज़र नहीं लगने वाली, लेकिन ये रस की बात है, एक तत्व की बात होती है और एक रस की बात है। तो तत्व का जब आपका ग्राउंड सॉलिड होता है ना, देन फिर रस समझ में शुरू होता है, आना शुरू होता है। तो जिसको तत्व क्लियर नहीं है वो कहते हैं व्हाट इज दिस मैन, क्या है ये, तो इसलिए उनको क्लियर नहीं होता है। सो वात्सल्य रस, और फिर उसके ऊपर आता है माधुर्य रस। माधुर्य रस is that of being a beloved of the Lord. Beloved में फिर वेडेड लव भी है, अनवेडेड लव भी है। तो राम जी के केस में is only wedded love and that too एक पत्नी व्रता, that is Sita, that's it. Krishna के, के साथ जो है उनके साथ एक परकीय रस भी है, that means in case somebody wants to be a girlfriend of Krishna, तो सो समबडी कैन डू तपस्या। कहीं साधु लोग जो हैं तपस्याएँ करते हैं जन्मों जन्मों तक to come preyasi of the supreme lord, तो वो भी एक रस है, उसको बोलते हैं परकीय रस। स्वकीय रस मीन्स वेडेड लव, परकीय रस मीन्स अनवेडेड लव। तो ये रस है, यही रस है जो संसार के अंदर परवर्टेड फॉर्म में, मटेरियलिस्टिक फॉर्म में आते हैं। तो ये रस हमको जगत में नजर भी आते हैं। आई एडमायर समवन, मैं किसी का सेवक हूँ, लेकिन उसमें सैलरी बेस्ड सेवा, सेवा होती है। दोस्ती है लेकिन दोस्ती टेम्परेरी भी होती है। वात्सल्य रस भी है, ये माता पिता के बच्चों से प्यार होता है, लाइक दैट, या somebody is having wedded love and unwedded love as well. पर ये संसार के जो रस हैं अल्टीमेटली आ रहे हैं they from their spiritual original counterpart, coming from spiritual world actually, वही जगत के अंदर आते हैं, because everything in the material world is coming from spiritual world, like that. तो इसलिए so these are different rasas. और फिर जो डिवोटी जिसमें सेवा करना चाहे कर सकता है, इसमें कोई सुपीरियर इंफीरियर नहीं है। यू नो, हनुमान जी को ये नहीं लगता यार काश हम भी गोपी होते, यार हम तो दास हो गए यार, बताओ, ऐसा नहीं है। जो जिस रस में है उसमें सेटिस्फाइड है वो, उसमें वो पूर्णता का अनुभव करता है, कहता है यस आई एम डन, मेरा तो हो गया, रिश्ता मेरा पूरा हो गया प्रभु के साथ। So, so in different rasa people can serve the Lord. और फिर भगवान उसको फैसिलिटेट भी करते हैं so that the, the person can develop full fledged rasa. हमारा जो स्थान है अभी, हम किसी रस में नहीं है, हमारा स्थान है अभी हम साधक हैं, साधक का एक बेसिक भाव होता है दैट आई एम सेवक, मैं सेवक हूँ। अभी दास्य रस वाला वो रस नहीं है अभी, उसका थोड़ा सा अंश मात्र ही है, पर आगे बढ़ते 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 then ultimately we get into this रसस। पर चाहे जिस भी रस में हम हों, अल्टीमेटली है हम भगवान की सेवा की। जैसे कोई टैमरिन राइस हो, टमाटो राइस हो, या फिर कर्ड राइस हो, या फ्राइड राइस हो, है सब राइस, फ्लेवर अलग अलग है। उस प्रकार से चाहे कोई शांत रस हो, दास्य रस हो, साख्य रस हो, वात्सल्य रस हो या माधुर्य रस हो, है सबके सब भगवान की सेवा की, सिर्फ फ्लेवर अलग अलग है।
और आपने लेसन्स बताए from Lord Ram as a brother.
या
Hanuman ji के बारे में और बात करेंगे, लेकिन एक मुझे ये भी पूछना है कि lessons from Lord Ram as a husband, because आपने वो भी एक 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 दोहराया है, तो lesson from Lord Ram as a husband क्या, एज अ हस्बैंड क्या लेसन्स लेने चाहिए लॉर्ड राम से?
हाँ बिल्कुल, यस। हम्म या हाँ हाँ ओके, बहुत सारे लेसन हैं एक्चुअली रामचंद्र जी से देखें। एक्चुअली देखें उन्होंने उनकी जो सारी जर्नी है इस फॉर सारी वानरों की हेल्प लेना, पुल बनाना, लंका पहुंचना, युद्ध करना महीनों तक, it was all because of mother Sita. तो इसलिए उनका ये प्रेम है हाँ, माता सीता के प्रति। और सीता मैया जो है उनकी इटर्नल कॉन्सोर्ट है, मतलब ये उनकी नित्य पत्नी है। हालांकि यहाँ पर ऐसा होता है कि उनका आपस में विवाह होता है, पर actually Saket Dham which is in spiritual sky, Sita and Ram they are eternally there with each other, eternally नित्य रूप से हैं। यहाँ पर आकर वो लीला करते हैं, ऐसा होता है। साथ ही अम, आ, राम जी ने जब पहली बार सीता मैया को देखा था, सो उस वक्त उनके मन में आ गया था if I will marry I will marry her. और सीता मैया ने जब पहली बार राम जी को देखा था, सोचा था अगर मैं कभी किसी को पति स्वीकार करूंगी तो इन्हीं को स्वीकार करूंगी। अब हुआ क्या, उसी वक्त आ, वो जनक महाराज यहाँ पहुंचे और जब जब धनुष तोड़ा, धनुष जब टूटा था, शिव धनुष टूटा था, उसकी आवाज़ इतनी ज़्यादा थी कि पूरे ब्रह्मांड में सबने सुनी थी। शिव जी ने भी सुनी, ब्रह्मा जी ने भी सुनी, नीचे सब पूरे all 14 planetary system they heard the voice, only one person did not hear, Sita, because she was so much absorbed in that form of Ram that that person was so beautiful, so graceful, so transcendental. वो इस एब्जॉर्प्शन में थी। दैट मीन्स अगर आपका फोकस ज़बरदस्त होता है ना, distractions really cannot really distract you. So that is love of mother Sita. So अब अब इनको जो बताया कि ना अब आपकी तो विवाह होना है राम जी के साथ, कहा ये कहता अब ये पता नहीं किसने धनुष तोड़ दिया है, बिकॉज अभी तो उन्होंने घूंघट लिया हुआ है। कहता पता नहीं किसने धनुष तोड़ दिया है, अब किससे विवाह करना पड़ेगा, मैं तो मुझे तो उससे विवाह करना था जिससे जिसको मैंने सुबह देखा था चबूतरे से। तो जब आगे बढ़ी तो चरण देखे थे, अरे ये तो उन्हीं उन्हीं की चरण है जिनको मैंने सुबह देखा था, यानी दैट जिसने धनुष तोड़ा वो वही सेम व्यक्ति है। So she was very happy. पर राम जी ने कहा मैं अपने माता पिता से पूछ के विवाह करूंगा। ये देख के तो उनकी रिस्पेक्ट और बढ़ गई कि राम जी देखो कितना क्या संस्कार है इनके कि अब ये चाहे तो विवाह करके ले जाए अभी, नहीं मैं अपने माता पिता से पूछूंगा पहले। तो ऑफकोर्स फिर दशरथ जी का आना, और जब विवाह भी हुआ है तो अब राम जी खड़े हैं सीधे, अब सीता मैया है वो हार नहीं डाल पा रही, लक्ष्मण ने कहा ये तो बड़ा डेडलॉक सिचुएशन हो रखी है, ये राम जी तो खड़े हुए हैं और सीता मैया हार नहीं डाल पा रही। तो उन्होंने क्या किया, राम जी के चरण छू लिए। जब राम जी के चरण छुए तो राम जी ने कहा अरे लक्ष्मण, तो उस तरह राम जी थोड़े झुके। तब लक्ष्मण ने इशारा किया सीता मैया को, मैया डालो हार। तो फिर सीता मैया जी ने राम जी को हार डाला। पर हाँ, सीता मैया का बहुत प्रेम है राम जी के साथ कि वो चाहती तो वनवास मिला है राम जी को, but she was there with Lord Shri Ramchandra. पर Ramchandra ji is always protective about mother Sita. और वो जानते हैं कि ना सीता जो है she is not very pro for violence. अब ये तो क्षत्रिय है, नहीं आप ये वनवासी वेश के लिए आपने, लेकिन ये धनुष बाण वगैरह ये तलवार वगैरह ली हुई है आपने। उन्होंने कहा हाँ साधु संतों की सेवा करने के लिए, we are Kshatriyas, you know, that's why. So इसलिए जब कभी किसी राक्षस को मारना होता है ना तो कहते हैं लक्ष्मण ये अपनी भाभी को थोड़ा अंदर ले जाओ जरा, मुझे कभी थोड़ा कुछ काम करना है अभी खरदूषण का अभी। तो फिर he is so is very careful कि ना सीता को ना वायलेंस इतना पसंद नहीं है, तो इसलिए वो बहुत ध्यान रखते हैं इसका सीता मैया का। एंड देन, uh, जब सीता मैया when she got, uh, kidnapped by Ravan, उसके बाद रामचंद्र जी का जो फीलिंग ऑफ सेपरेशन है, अरे एंटायर कॉस्मोस वाज सीइंग कि what feeling of separation he has for his own devotee. कि, अ, वृक्षों से पूछ रहे हैं, वो हिरण से पूछ रहे हैं, सबसे पूछ रहे हैं। Feeling of separation was intense, क्योंकि ये फीलिंग ऑफ सेपरेशन लोगों ने भक्तों में देखी है भगवान के लिए। भगवान is exhibiting for the devotee, ये देख करके पीपल वर रियली एडमायरिंग। एक व्यक्ति जो उसमें मोहित हुई वो थी पार्वती जी, सती, सती हुई। हाँ, ये कैसे भगवान हो सकते हैं, ये तो अपनी पत्नी के लिए क्रंदन कर रहे हैं, ये सो हैंडपेग्ड, तो जोरू का गुलाम दिखता है ये तो एकदम, ये भगवान कैसे हो सकता है ये तो। शिव जी ने कहा लीला कर रहे हैं प्रभु, डाउट ना कर, पर ये जो है कन्विंस नहीं हो पाई। So she was there to test Shri Ramchandra. She disguise herself as Sita. कहते हैं अरे प्रभु क्या हो गया, मेरे को क्यों ढूंढ रहे हो आप? कहते हैं अरे सती आप क्या कर रहे हो यहाँ पर, अकेले नहीं घूमना चाहिए, हस्बैंड के साथ होना चाहिए। वेयर इज योर हस्बैंड, शिव जी कहाँ है? अरे मैं तो माया शक्ति हूँ, Maya Shakti herself came to test Ram. और राम जी पहचान गए, दोबारा अब मेकअप करके आए, फिर से पहचान गए, ये तो प्रभु ही है। क्योंकि मेरी कोई एजेंट भी जाती है ना, दैट कैन बिविल्डर समवन। यहाँ तो मैं साक्षात आई हूँ, H O D, head of the department, even then this person is not bewildered, ये प्रभु ही हैं। लेकिन रामचंद्र ने कहा अब मैं तुमको पत्नी रूप में नहीं रख पाऊंगा, क्यों? वाई? बिकॉज तुमने मेरी, मेरी माँ का स्वरूप स्वीकार कर लिया ना, सीता इज माई मदर, तो मेरी माँ स्वरूप है वो तो, so I can't accept you. So then Sati had to again take another body, she had to leave that body because okay ठीक है भाई, I have to take you as my husband, I am your wife. So Ram ji is so very loyal to, uh, to Sita, और उनकी जो फीलिंग ऑफ सेपरेशन है इज रियली इंटेंस। और जो अग्नि परीक्षा भी हुई थी, जो लोग, वही लोग जो उंगली उठाते हैं, ऐसी अग्नि परीक्षा पीछे जो कारण था वो ये था कि जब रावण ने हरण किया सीता मैया का, एट दैट टाइम सीता मैया का हरण हुआ नहीं, एट दैट टाइम छाया सीता जो थी वो आ गई थी बाहर किडनैप होने के लिए, और जो ओरिजिनल सीता है, दिव्य सीता, आदि सीता है, she was there with Agnidev. अब वहां पर अब कौन है? बेसिकली छाया सीता ही है। तो अब जब रावण के पास, अब रावण के पास, रावण का अंत हो चुका है अब, तो अब ओरिजिनल सीता राम जी के साथ जाएंगी ना, तो ये जो एक्सचेंज होना है इसके लिए वास्तव में देवास अग्नि परीक्षा कि वे ओके देखना, राम जी ने कहा मैं तो जानता हूँ तुम शुद्ध हो, पर दुनिया वाले, दुनिया वाले तो पूछेंगे कि क्या सीता वाकई में शुद्ध है कि नहीं।
रावण के पास।
ठीक है जी, अग्नि परीक्षा हो जाए। पर अग-, पर अग्नि परीक्षा का मेन कारण यही था कि original Sita comes out and there with Shri Ramchandra.
तो अग्नि परीक्षा के बाद हुआ था क्या? तो original Sita did come out and but most people don't realise that, और दे ओनली टॉक कि अग्नि परीक्षा हुई, फिर वो बात नहीं करते हैं कि जो ओरिजिनल सीता का फॉर्म है वो निकल के आया।
Of course, हाँ, अग्नि परीक्षा हुई, हाँ, यस, ओरिजिनल सीता। सो ये एक्चुअली रामानुजाचार्य जी ने बताया। And there is one, uh, scripture written by Madhvacharya. Ramanujacharya ji ने भी एक्सप्लेन किया Ramayan को अपने टीकाओं के अंदर, साथ ही मध्वाचार्य जी ने, ने भी, uh, there is Mahabharat Tatparya Nirnay and Ramayan Tatparya Nirnay. तो उसके अंदर जितने ये नो कंट्रोवर्सी वाली चीज़ें हैं ना, उन्होंने उसको एक्सप्लेनेशन दिए, because they are also in the लीला ना। ये तो लीला वाली तो भक्त हैं, जैसे Ramanujacharya is basically Lakshman. So they explain why something is happening, उसके पीछे वाला कारण क्या है। So, अग्नि परीक्षा, Sita doesn't have, doesn't have to give अग्नि परीक्षा, लेकिन एक तो दुनिया के बाद सामने साबित हो गया, देखो जी Sita is pure. Secondly original Sita is now there with Ram, Chhaya Sita is now there.
hmm. और फिर एंड कैसे होती है अ, सीता मैया और भगवान राम की कहानी इस रूप में, इस त्रेता युग के रूप में?
या जब त्रेता युग में जब भगवान आते हैं तो फिर सीता में तो बिकॉज शी इज भूमिजा, जो भूमि से ही वो प्रकट हुई है, तो इससे वापस वो भूमि में चली जाती है, and then she will reunite in Saket Dham with the Lord.
हम्म।
अब सरयू नदी में जो है भगवान प्रवेश कर रहे हैं, साथ ही भगवान जो लक्ष्मण है, भरत, शत्रुघ्न, ये भी सारे अयोध्यावासी, दे ऑल एंटर सरयू। अब यहाँ पर ना लोग अक्सर Ramayan बंद कर देते हैं, कहते हैं हाँ हो गया बस Ramayan खत्म हो गई, पर नहीं, इसके बाद थोड़ा सा एपिसोड और बाकी है। As soon as, uh, Lord Ram and Lakshman entered, Lakshman जब एंटर कर चुके हैं already, now he manifested as Anant Shesh. Uh, Ram ji is there as Vishnu form, as, as Ramchandra actually. Bharat और शत्रुघ्न जो है, शत्रुघ्न है वो है चक्र के रूप में और शंख के रूप में, और सीता मैया is there in Lakshmi form, is there with Lord Shri Ramchandra, और बाकी भक्त लोग इत्यादि हैं वो भी साथ साथ में हैं। And now this entire entourage goes to Saket Dham.
Okay.
This is actually the ending of Ramayana. कई बार लोग मानते हैं वो राम जी ने सरयू नदी में कूद के आत्महत्या की, सच सच अ सैड एंडिंग यार, ओए होए, भगवान थोड़ी आत्महत्या करेंगे, तो हमारे ऐसे डिप्रेस लोग संसार के लोग करते हैं आत्महत्या। पर लॉर्ड एंटर्ड सरयू नदी to manifest his divine Saket form वाली फॉर्म, दैट्स इट। ये फॉर्म ही भगवान की डिवाइन है, इससे भगवान का एक नाम है कपट मनुष्य, दैट मीन्स ही इज नॉट मनुष्य, वो दिखते मनुष्य जैसे हैं। कई लोग बोलते हैं राम तो देखो आए तो मनुष्य के रूप में थे ना, सर मनुष्य के रूप में नहीं आए वो, हम भगवान का सांसारिक रूप हैं, भगवान इंसानी रूप नहीं है। हम ये नहीं कहते बेटा तो जी, हम ये कहते बेटा बाप पे गया है, कोई नहीं कहता बाप बिल्कुल बेटे पे गया है, ऐसा कौन बोलता है?
So God made man in his own image. So actually this image is actually that of God. हम उसकी मटेरियल रेप्लिका हैं, made of flesh and bones, पर ओरिजिनल फॉर्म ये एक्चुअली भगवान की ही है।
ये भी एक मिसकंसेप्शन लगता है ना लोगों को कि सीता मैया का एंड हुआ अग्नि परीक्षा पे, बट उसके बाद निकल के फिर दोनों दोनों रहे ग्यारह हजार साल के लिए।
हाँ, नहीं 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 नहीं, उसे अग्नि परीक्षा हो गई, वापस आना, हाँ बिल्कुल, उसके बाद बिल्कुल उसे लव कुश भी हुए, and then later on she enters into Bhumi.
हम्म। अभी अ, हनुमान जी के बारे में बात करते हैं, आते हैं हनुमान जी पे, हनुमान जी की जय।
हाँ जी, यस, बजरंग बली की जय।
और अ, हनुमान चालीसा के बारे में बात करते हैं पहले कि ये हनु, हनुमान चालीसा जो हाँ जो लिखी है अ, उसका सिग्निफिकेंस क्या है इस अ, Ramayan में, और ये जो आज के आज आज की तारीख के जो भक्त है उनके लिए हनुमान चालीसा क्यों इम्पोर्टेंट है?
हाँ जी, हाँ जी, तुलसीदास जी ने लिखी है। हाँ, हम्म हम्म, हाँ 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 हाँ। देखिए एक्चुअली हनुमान चालीसा जो है ना, वो हनुमान जी के चरित्र का गुणगान है। सो, जो उसमें तुलसीदास जी लिख रहे हैं, उसमें कैरेक्टरिस्टिक्स भक्त के बताने बहुत ज़रूरी है, because Hanuman is very ideal as a devotee. Ram ji का चरित्र तो महान है ही है, <clears throat> पर मुझे तो राम जी बनना नहीं है, मेरे को तो भक्त बनने का है। तो इसलिए ना एक सेपरेट एक कुंजी होनी चाहिए जो कि बताए कि एक्चुअली भक्त क्या होता है। तो वो डेफिनेशन को बहुत खूबसूरती से बताते हैं हनुमान चालीसा के रूप में। <clears throat> किस प्रकार से शंकर स्वयं केसरी नंदन, ये जो शिवजी ही हैं जो कि आते हैं हनुमान जी के रूप में, ये स्वयं केसरी नंदन, ही इज़ दैट. साथ ही वो भगवान का दास मानना, उनके भजन जो है राम जी को डेडिकेटेड हैं। तो जितने भी आप कैरेक्टरिस्टिक देखेंगे ना उसके अंदर, that is what we should seek to achieve in our life, कि उसका कुछ परसेंटेज हमारे विकसित हो जाए by the mercy of Hanuman ji. और साथ ही हनुमान जी की एक और खासियत ये भी है कि जहाँ कहीं हरि कथा होगी वहाँ पर हनुमान जी होंगे, जहाँ कहीं राम का गुणगान होगा वहाँ राम जी होंगे। यानी कि अभी इस वक्त स्टूडियो में हनुमान जी हैं, ऑल दो हम इन दो आंखों से या चार आंखों से नहीं देख सकते, पर जहाँ कहीं भी राम जी का गुणगान होगा वहाँ पर हनुमान जी होंगे ही होंगे, to bless the speaker, even bless you also. सवाल पूछने वाले के पे भी आशीर्वाद देंगे तो कि भाई सवाल पूछने वाला सही सवाल पूछे, और जवाब देने वाले पे भी आशीर्वाद देंगे कि मैं जवाब देने वाला सही जवाब दे। सो ही एडमिनिस्टर्स की राम जी के बारे में सही कथा हो। So Hanuman ji is always there. So वो चिरंजीवी हैं, ही इज़ इमॉर्टल. तो हालांकि वो दिव्य रूप में साकेत धाम में भी राम जी के साथ हैं, लेकिन इस जगत में भी वो अपना एक्सपेंशन रखते हैं ताकि राम कथा करने वाले और सुनने वाले दोनों पे आशीर्वाद कर सके हनुमान जी।
हम्म, तो ये अभी जो मंदिर बन रहा है तो हनुमान जी की बड़ी विक्ट्री है।
यस ऑफ कोर्स, बिल्कुल।
एंड uh, ये जो मंदिर बन रहा है उसके बारे में आप थोड़ा बता सकते हो दर्शकों को कि मतलब कितने साल पुरानी ये कहानी है, चलती हुई है, ये जो आज जो एक रूप आ गया मंदिर का,
या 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 तो ये बहुत, इसको करीब डेढ़ सौ साल तो हो ही गए इस संघर्ष को।
हम्म प्री इंडिपेंडेंस।
हाँ, प्री इंडिपेंडेंस एक्चुअली। तो कई बार जो है इस पर आक्रमण भी हुए हैं, <clears throat> मंदिर बनता है, टेम्परेरी स्ट्रक्चर बनता है।
तो एक्चुअली फर्स्ट फॉर्म में, फर्स्ट डॉक्यूमेंटेड फॉर्म में वहाँ क्या था?
हाँ जी। एक्चुअली डॉक्यूमेंट्री जो फॉर्म है उसमें तो भगवान राम जी का मंदिर ही था, So it got demolished. उसकी जगह फिर एक ढांचा बना दिया जाता है because there many कई ऐसे अग्रेसर्स आए India के अंदर, तो इससे फिर वो वहाँ पर अपना ढांचा अपने धर्म के अनुसार ढांचा बनाए थे। तो फिर लेकिन रहता है कि ना यहाँ पर, लेकिन यहाँ तो राम जी का मंदिर है और नीचे खुदाई भी करते हैं तो नीचे मंदिर के अवशेष निकलते हैं, उसमें से शंख, चक्र, गदा, पद्म जैसे कई ऐसे, जैसे ए एस I है, archaeological survey survey of India, they found out many things कि ये तो सनातन धर्म के ही चिन्ह है एक्चुअली। तो इसीलिए कई बार इस पर विवाद उठे कि नीचे से चिन्ह निकलते हैं तो सारे सनातन धर्म के हैं। <clears throat> Finally ऐसे करते करते आ, ये संघर्ष चलता रहा, कोर्ट कचहरी में भी रहा काफ़ी समय तक। काफ़ी समय इसमें कार सेवक थे, उन्होंने भी अपने प्राण इसमें निछावर किए। फाइनली फिर इसमें कुछ तो फिर इतने आ, मतलब इतने जुनूनी कुछ आ, जो हिंदू थे, उन्होंने फिर वो ढांचे को गिरा भी दिया। बाद में ऐसा हो गया था कि ओके इसको तीन भाग में डिवाइड कर देते हैं। <clears throat> तो उसका एक पार्ट था which was there for Ram Janmabhoomi, लेकिन उसमें जो मेन जहाँ मंदिर होना चाहिए वो वाली भूमि नहीं आ रही थी। तो ये भी एक फिर विवाद रहा नाइन्टीज़ में। फिर करते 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 यस फिर सुप्रीम कोर्ट में आया फाइनली, और हाई कोर्ट में भी जीत गए थे, फिर सुप्रीम कोर्ट में आया।
फिर गया सुप्रीम कोर्ट में।
सुप्रीम कोर्ट में भी होता क्या है कि जो हाई कोर्ट की जजमेंट है वो 99.9% वो रिपीट ही होती है, because सारे एविडेंसेस वो सेम ही रहेंगे, आर्गूमेंट भी सेम ही रहेंगे, उसमें कुछ ऐसा तो होने का नहीं कुछ अलग सा कोई फैक्टर ऐड हो जाएगा। इस तरह से फिर सुप्रीम कोर्ट में फाइनली फिर इसकी जीत हुई 2019 में। एंड then uh, फिर ये मंदिर बनना शुरू हुआ। एंड then
और कितना बड़ा मंदिर है ये?
it is huge actually, बहुत बड़ा मंदिर है।
हम्म। Among top thirty structures in the world.
इसमें इसमें हाँ थ्री थ्री स्टोरीज हैं। इसमें जो मेन जो ऑल्टर बनेगा उसमें तो रामलला जी होंगे, एंड then ऐसा सुनने में भी आ रहा है कि उसमें जो ऊपर का फ्लोर होगा उसमें सीताराम लक्ष्मण हनुमान जी भी होंगे उसके अंदर, so that people can have darshan of the devotees also Ram ji के साथ साथ। तो इस तरह से ये स्ट्रक्चर रहेंगे इसके अंदर। और इसके अंदर कोई सरिया इस्तेमाल नहीं किया गया ताकि ये एक हज़ार साल तक रहे। इसमें टाइम कैप्सूल भी होगा कि अगर कोई ये जानना चाहे कि ओके यहाँ पर तो पहले कोई और ढांचा हो सकता था, नहीं जी, टाइम कैप्सूल में सारी इन्फॉर्मेशन रहती है, किसने बनाया, कब बनाया, या ईंटें कहाँ से आई और पत्थर कहाँ से आया, वो सब इन्फॉर्मेशन उसके अंदर है, किसने बनाया था, ताकि कोई ये ना क्वेश्चन करे जी ये तो यहाँ तो हमारा ढांचा होना चाहिए था, ये तो बाद में ये ढांचा बना है। So time capsule is also being put in the foundation, तो वो भी है। और साथ ही इसके लिए जो समुद्रों से और, और जो पवित्र नदियाँ हैं उनसे जल लाया गया है इसको सींचने के लिए इसकी फाउंडेशन में। और जो ईंटें हैं उनमें राम नाम लिखा हुआ है, और जो कार सेवकों ने जो ईंटें इकट्ठी की थी उनसे फिर उनकी भी उनकी भी कुछ ईंटें लगाई गई हैं जो कि भगवान का ऑल्टर है, जो मेन विग्रह स्थान है। साथ ही उनको डेडिकेट करने के लिए कि भाई उन्होंने बड़ी बड़ा त्याग किया है भगवान की सेवा में, तो इस तरह से उनके लिए भी एक स्मृति स्थल बनाया गया है। So it is going to be huge, big, मतलब I would say it is going to be most visited spiritual place in future.
और आपको क्यों लगता है कि मतलब भारत देश के लिए ये एक इतना बड़ा मोमेंटस ओकेजन है, हर कोई आग देखो तो हर एक एक्साइटेड है इसके बारे में। वर्ल्ड कप फीवर जैसा हो गया इसके बारे में। तो मतलब ये व्हाट इज़ द रियल, आप अभी सोशल पर्सपेक्टिव से अगर देखें तो what are you observing?
Actually ना एक तो जो संघर्ष होता है ना किसी चीज़ को वो बहुत महान बनाता है। जिस चीज़ के लिए बहुत त्याग हुआ हो, बहुत आ, उसके लिए बलिदान किया हो लोगों ने, बहुत मेहनत की हो, बड़ी प्रतीक्षा कराई हो किसी चीज़ ने, देन वो चीज़ ना बहुत वैल्यूबल हो जाती है। तो ये चीज़ है। साथ ही Ram ji has been very inherent to the culture. Our culture in fact all over the globe Ram ji was being worshipped. इसलिए हम देखते हैं राम जी के नाम की स्ट्रीट्स भी हैं विदेशों में, और राम राम जी के नाम से even there were kings in Egypt, उनके नाम जो है वो राम जी से हुआ करते थे। Even there is a river in Russia जिसका नाम सीता है। तो ऐसे ही हम देखते हैं Ram ji is being worshipped in different places. Even Iraq के अंदर भी there are some of the places वहाँ पर हनुमान जी और राम जी के देर आर सम कार्विंग्स। तो Ram ji was being worshipped all across the globe actually. तो इसीलिए, और फिर ये अयोध्या धाम है, तो इसलिए भी ये सेंट्रल पिवट है ये बताने का कि हाँ from here everything started actually, यहाँ से राम जी अब लीला शुरू करते हैं अपनी। तो इसलिए भी ये बहुत इंपॉर्टेंट जगह है हिस्टोरिकली, स्पिरिचुअली। और जिस तरह से लोगों का यहाँ पर आना जाना होगा तो लोगों का एक जो स्पिरिचुअल इंस्पिरेशन है वो मिलेगी, कई लोगों को रोज़गार मिलेगा। एक्चुअली जब मंदिर बनता है ना, कई लोग बोलते हैं जी इस जगह पर आपने स्कूल खोल दिया होता, अस्पताल खोल दिया होता, ये मंदिर खोल दिया टन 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 करने के लिए, पोंगा पंडितों के लिए आपने क्या कर दिया जी। बट एक्चुअली जब मंदिर खुलता है ना, मंदिर की वजह से कई लोगों को रोज़गार मिलता है। जितने बाहर लोग फूल बेचेंगे उनको रोज़गार मिलेगा, चप्पल रखेंगे उनको रोज़गार मिलेगा, प्रसाद बटेगा तो जो हलवाई हैं उनको मिलेगा, जो बेचेंगे उनको लाभ मिलेगा, राइट।
चप्पल रखेंगे, फूल बेचेंगे, प्रसाद बांटेंगे। हम्म हम्म
जितने लोग जो है साफ सफाई करने वाले होते हैं उनको लाभ मिलता है, जितने लोग इसमें टूरिस्ट गाइड बनेंगे उनको लाभ मिलेगा, जिसमें साफ सफाई करने वाले हैं उनको लाभ मिलेगा, जिसमें पुजारी होंगे उनको लाभ मिलेगा। इस प्रकार से एक्चुअली जब मंदिर बनता है ना, इट क्रिएट्स एम्प्लॉयमेंट। तो सोशली भी बहुत फायदा होता है लोगों का। तो लोग बोले ये जगह स्कूल बना दिया होता है, सर ऐसा नहीं कि यही एक ज़मीन है, इसके अलावा स्कूल कहीं बन नहीं सकता, बगल में और बहुत सारी जगहें हैं, वहाँ स्कूल खुले, हॉस्पिटल खुले, या बैलेंस होना चाहिए।
हर एक चीज़ का बैलेंस होना चाहिए।
It is not mutually exclusive, either this और दैट, नहीं sir, this as well as this as well as that, सब हो सकते हैं। तो इसमें अनाथ आश्रम भी खुले, बिल्कुल उसके लिए जगह एलोकेट की जाए, व्हाई नॉट. इवन मस्जिद के लिए भी there can be a place allocated, why not, we are not against Muslims. तो इसलिए सबके लिए जगह हो सकती है, because there is so much of land. India has got lot of land. अगर आप ट्रेन से कभी सफर करें, कितनी लैंड खाली पड़ी है एक्चुअली, वहाँ कुछ भी नहीं हो रहा है। तो इसलिए there can be, they can be used in different purpose, तो it creates employment actually.
प्रभु जी, जो ये अयोध्या धाम है, आ, अगर कोई अयोध्या धाम जा रहा हो तो एक तो राम मंदिर देखने जाए, और क्या देखना चाहिए उसे वहाँ पे?
एक्चुअली आसपास जो है जो लीला सीरीज है ना, वो देखनी चाहिए कि राम जी का राज्याभिषेक हुआ था वो कहाँ पर हुआ था, सरयू नदी कहाँ पर है, सो, इस तरह के ना कई ऐसी लीला स्थलीज हैं।
प्रभु जी ये अयोध्या धाम और वृंदावन धाम दो बड़े धाम हैं जहाँ पे इतनी महान शक्ति का एक स्थापन हुआ था।
यस
तो जब वृंदावन धाम जाते हैं तो एक एक अलग रूप से जाते हैं एक एक प्यार के रूप से जाते हैं एक you know वो रूप से जाते हैं। तो अयोध्या धाम अयोध्या धाम जब भी जाने तो आ, मतलब कौन सी भावना लेके जाना चाहिए वहाँ पे?
देखिए हम हमारे लिए तो क्या अयोध्या धाम हो या वृंदावन धाम हो दोनों जगह पर हमें सेवा की भावना से जाना जाना चाहिए। Sometimes people go to holy places with mood of recreation कि चलो जी छुट्टियाँ मनाने चलते हैं कहाँ चलें? चलो चलो जी अयोध्या चलें चलो वृंदावन चलें। नहीं छुट्टी मनाने की जगह नहीं है छुट्टी मनाने के लिए आपके लिए और कई जगह हैं आप वहाँ होके आ जाइए। लेकिन आपको जब धाम जाना चाहिए तो इसी भाव से जाना चाहिए कि ये हम यहाँ पर भजन करने के लिए जा रहे हैं हम यहाँ भगवान के बारे में सुनने के लिए जा रहे हैं। अगर आप भगवान के बारे में सुनने के लिए नहीं जाते ना धाम के अंदर it becomes more of like a picnic जैसे कई लोग वृंदावन जाते हैं वहाँ पर थोड़ा टिक्की खा ली लस्सी पी ली चाहे वृंदावन धाम की जाए वहाँ की बिहारी लाल की जाए। सो आप थोड़ा सा जय जय करके वापस आ जाओगे। या यमुना में आप थोड़ा स्नान कर लोगे आप थोड़ा इट वाज वेरी रिफ्रेशिंग थक गए थे जी अच्छा हो गया। चलो सरयू नदी में स्नान हो गया हमारा यमुना में स्नान हो गया nice so it becomes more of a physical recreation और mental recreation at the max लेकिन स्पिरिचुअली अपलिफ्टिंग नहीं हो पाता वो एक्सपीरियंस इसलिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है धाम में जा कर के भगवान के बारे में सुनना। अगर आपका सुनने का मन अभी नहीं है ना तो अभी आप फिर धाम मत ही जाओ अभी। धाम जाने का पर्पज़ यही है। नहीं तो ना धाम जा कर के it is very mundane kind of experience तो जब भी जाए हमें संतों के साथ जाना चाहिए। कई बार लोग अपने आप ही अकेले अकेले निकल जाते हैं, चलो परिवार के साथ, पर आपके साथ कुछ संत तो गया नहीं। So we should make a group और then we we can we can go with some saintly person फिर जाके सीखें यहाँ पर क्या हुआ था, यहाँ पर क्या होता है and then with pen and paper वहाँ पर जहाँ हमें टपोरी की तरह नहीं बैठ जाना, चलो जी बताओ जी क्या बताना चाहते हो जी आप। नहीं पेन एंड पेपर के साथ अच्छा यहाँ पर ये हुआ था। दैट शो सीरियसनेस एक्चुअली तो, तो जितना सुनेंगे ना उतना ज़्यादा हमारी चेतना शुद्ध होती है। तो भक्ति की शुरुआत या स्पिरिचुअलिटी की शुरुआत होती है श्रवणम से। श्रवणम होगा फिर होगा कीर्तनम दैट मीन्स ग्लोरिफिकेशन फिर होगा स्मरणम। But it all starts with श्रवणम। तो इसलिए श्रवण करने के लिए भगवान के धाम में हमें जाना चाहिए। कोई मंडेन एक्टिविटीज़ में नहीं लगना चाहिए। कई बार लोग धाम धाम में जाते हैं तो फिर खाने पीने में लग जाते हैं या फिर ताश भी खेल लेते हैं लोग। या कहते हैं यार खाली बैठा मैं चलो मैं नेटफ्लिक्स पे पिक्चर देख रहा हूँ। आप लोग दर्शन कराओ मैं नेटफ्लिक्स पे मैं पिक्चर देख रहा हूँ। सर वो तो आप दिल्ली में भी देख सकते हो मुंबई में देख सकते हो। तो कोई मंडेन एक्टिविटीज़ में नहीं लगना चाहिए हमें वहाँ पर। जो धामवासी हैं उनके साथ ना बहसबाजी ज़्यादा नहीं करनी चाहिए। मान लो कोई चीज़ थोड़ी सी महँगी लगा रहे हैं हल्की सी। क्या दो भैया थोड़ा सा कम कर दो। नहीं जी नहीं हो पाएगा। तो दे दो। धाम में जा कर के ना हमें दान करना चाहिए। वहाँ जो साधु लोग हैं संत लोग हैं जो भजन कर रहे हैं दान करना चाहिए। ये नहीं कहा अरे कुछ नहीं इन्होंने दारू पीनी है इनके बाद में जा कर के।
हो सकता है कुछ ऐसे लोग भी होते हों, लेकिन कुछ जेन्युइन सेंट्स भी होते हैं। तो इसलिए हमें वहाँ दान भी करना चाहिए। विशेष रूप से गृहस्थ आश्रम में जो है, गृहस्थ व्यक्ति को तो दान करना ही चाहिए। गृहस्थ, जो कि बाकी जो तीन आश्रम है, ब्रह्मचारी, वानप्रस्थ, संन्यासी, ये तो विरक्त आश्रम है, इनके पास धन तो होता नहीं। सो इनका फिजिकल मेंटेनेंस होती है बाय द गृहस्थास, और गृहस्थ की स्पिरिचुअल मेंटेनेंस होती है बाय दीज थ्री। तो इस तरह से म्यूचुअलिज्म में जो है समाज चलता है। तो इसलिए हम जब धाम जाएँ तो हमें कुछ छुट्टे पैसे लेकर ही जाना चाहिए। कोई अगर आता है आपके पास तो हमें उसको दान करना चाहिए। Even when I go to Vrindavan Dham और मेरे पास कई बच्चे आते हैं, छोटे छोटे बच्चे आते हैं, भैया को दे दो भैया। मैं कहा अच्छा कुछ खाओगे, कुछ पियोगे, अच्छा दूध पियोगे? तो हाँ दूध पिला दो। तो चलो आ जाओ आ जाओ। फिर वो आता है तो उसके साथ साथ दो तीन और आते हैं, दो चार मैया और आगे अपने बच्चों के साथ। तो मैं जब ग्लास का दूध पीता हूँ तो उसके बाद जब आते हैं ना तो मुझे एक ग्लास का दूध करीब पंद्रह सौ रुपये का पड़ता है, क्योंकि औरों को भी मैं तीस तीस चालीस चालीस रुपये का मैं जब दूध पिलवा रहा हूँ तो। पर ये मानते हुए कि ये धन तो वास्तव में भगवान का दिया है, मेरा तो अपना कुछ है नहीं। इसलिए हम जब भी धाम जाएँ तो हमें दान के भाव को रखना चाहिए कि हमें वहाँ देना चाहिए। वहाँ गंदगी ना मचाएं, केला लिया, छिलका फेंक, यहाँ फेंक दिया, वहाँ फेंक दिया, ऐसा नहीं करना चाहिए। तो हमें साफ सफाई मेंटेन करनी चाहिए। बल्कि sometimes we should do cleansing. हम लोग ऐसा करते हैं कार्तिक में, जब when we go to Vrindavan Dham और सम होली प्लेस, सो हम उसमें एक दिन रखते हैं, एक तो बाकी दिन कथाओं के लिए, एक दिन है साफ सफाई का। हम झाड़ू लेके आएंगे, झाड़ू जिसको जो हो झाड़ू मिले, पोछा मिले, लेकर के आओ, और फिर रैपर हैं वगैरह वो सब उठाना, वो सब सेवा करनी चाहिए। यमुना नदी में जाएँ या सरयू नदी में जैसे अयोध्या धाम में जाएँ, वहाँ पर साफ सफाई करें, ये भी हमें करना चाहिए। तो धाम को क्लीन रखना चाहिए, सारे धाम को चिन्मय मानना चाहिए। हो सकता है आपके आए, हो सकता है कोई गटर खुला नजर आ जाए आपको, हो सकता है गाय ऐसी घूमती नजर आ जाए, लोग कहते हैं प्रभु का धाम, प्रभु का धाम, गंदगियाँ मची हुई हैं। हमारे यहाँ मॉल देखो कितनी साफ सफाई होती है हमारे मॉल में, हमारा मॉल का माल ज़्यादा अच्छा है। ये धाम ऐसे ही बोलते रहते हैं, अयोध्या धाम, वृंदावन धाम, गंदगी मची हुई है। हमें ऐसी दृष्टि नहीं रखनी चाहिए, ऐसी दिक्कत धाम में नहीं। धाम तो हमेशा से चिन्मय है, ये हमारी दृष्टि क्योंकि भौतिक है, इसीलिए धाम भी हमको भी भौतिक ही नज़र आता है। जैसे ब्लू कलर का अगर मैं ग्लासेस पहन लूँ तो सब ब्लू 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 ही हो जाएगा सब कुछ। सो मटीरियलिज्म का हम जब चश्मा पहन के जाएंगे धाम के अंदर तो फिर धाम भी फिर मटीरियल नज़र आता है। तो ये मानते हुए मेरी दृष्टि में दोष है, लेकिन धाम तो चिन्मय है, तो उसको चिन्मय मानना चाहिए, उसको मटीरियल नहीं मानना चाहिए। भले आपको वहाँ गाय, सुअर, ये सीवर ये नज़र आता है। और अक्सर धाम में ये सब चीज़ें हमें क्यों नज़र आती हैं, उसका भी कारण ये है कि अगर धाम अगर बहुत ब्यूटीफुल हो जाएगा, बड़ा सीनिक हो जाएगा ना, people will come for more for tourism, people will not come for spiritual activities. सोचिए अगर धाम अगर बड़ा सा चिन्मय सा अगर हो जाए, people come for holidays actually. और हाँ, अगर डिवोटीज कीर्तन करेंगे तो कहेंगे अरे भाई शोर में मचाओ भाई, यहाँ पर हम लोग हॉलीडे मनाने के लिए आते हैं, हम लोग शोर सुनने के लिए आते हैं। क्यों जी भाई, सही बोलोगे नहीं बोल रहा हूँ मैं?
तो ये लोग they will disturb, tourist will disturb the devotees. तो इसलिए धाम remains in a very simple, not in a very illustrious form, although it is illustrious, पर दिखता ऐसा नहीं है, ताकि ना ताकि भक्ति करने के लिए जो डिवोटीज़ हैं वो वहाँ पर आए। तो हम जब भी धाम जाएँ तो वो चिन्मयता रखें, कम से कम भाव में रखें, दृष्टि में नहीं आ पा रही अगर, कम से कम भाव में रखें कि हाँ नज़र नहीं आ रहा, कोई बात नहीं। तो ये भी रखना बहुत ज़रूरी है।
तो जो आपने सफाई की बात की, एक साधक को खुद की सफाई करके ये चिन्मय रूप कैसे ला सकते हैं धाम जाने के पहले?
या हाँ हाँ हाँ
बिकॉज अभी बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि मैं अयोध्या धाम जाऊं, तो आपका कुछ रिकमेंडेशन है लास्ट में कि ये जो ये पांच सात चीज़ें आप करो रोज़ जाने के पहले?
हाँ जी या हाँ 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 या जाने पहले बहुत ज़रूरी है सुनना, क्योंकि ना संसार में चीज़ें दिखती हैं आंखों से, स्पिरिचुअल लाइफ में चीज़ें दिखती हैं कानों से। कान, इसलिए हमारी सोसाइटी का नाम भी ISKCON, international society for Krishna consciousness. कानों से ही कॉन्शियसनेस चेंज होती है एक्चुअली। तो इसलिए सुन करके जाना चाहिए, पढ़ करके जाना चाहिए। सो तब हम चीज़ों को फिर कुछ कनेक्ट कर पाएंगे। ओके ये तो वो है, ओ अच्छा हमने यहाँ लीला वो वाली पढ़ी थी, अच्छा लीला यहाँ पर हुई थी वो, ओ यार, दैट ब्रिंग्स कनेक्शन। तो इसलिए सुन करके जाना चाहिए, पढ़ करके जाना चाहिए, वो कॉन्टेम्पलेशन के साथ जाना चाहिए। और वहाँ पर जाकर भी हमें नाम जप भी करना चाहिए, सुबह जल्दी उठना चाहिए, नहाना चाहिए, साफ सुथरा होना चाहिए, संतों का सम्मान करना चाहिए, दान के लिए आपको छुट्टे पैसे रखने चाहिए। जैसे आ, जैसे मेरे को कभी धाम जाना होता है, I go to my mother, मैं बोलता हूँ भाई ये कुछ हज़ार रुपये के छुट्टे दो, दस दस रुपये के, सो दस दस रुपये के मेरे को सौ नोट दे देती है वो, ताकि अगर कोई भी भिक्षुक आए then I can give to them, कोई खाली हाथ ना जाए। तो अपने साथ कुछ छुट्टे भी रखने चाहिए हमें, ताकि हम दान कर सकें, ये भी करना चाहिए। हमें ड्रेस पहननी चाहिए तो it should also be like a devotee kind of dress. जैसे पुरुष हैं तो उनको धोती कुर्ता पहनना चाहिए। आपको धोती कुर्ता पहनना नहीं आता, धोती कुर्ता आप पहनना सीख सकते हो। यूट्यूब में आप ट्यूटोरियल मिल जाएंगे आपको, या फिर आप किसी किसी हरे कृष्णा मंदिर में जाएं आपको धोती पहनना सिखा देंगे। Very simple actually. Dhoti kurta पहनेंगे ना, you feel more like a devotee actually. Police वाला है ना, अगर वो बिल्ला पहन के रहता है, अगर उसको लगता है पुलिस वाला हूँ, वो जीन्स और शर्ट में होता है ना, उसको फील नहीं होता है मैं पुलिस वाला हूँ क्या, बिकॉज कपड़े भी जो है आपकी कॉन्शियसनेस को इम्पैक्ट करते हैं। तो इसलिए कपड़े जो है हमें फिर डिवोटी वाले पहनने चाहिए, ढके हुए कपड़े पहनने चाहिए। ये मिनी स्कर्ट्स और ये जो चड्डी बनियान वाला हिसाब किताब जो है आजकल मॉडर्न, जिसको हम मॉडर्न बोलते हैं, वो that is not really very modern, that looks very absurd. हम देखिए, हम जब ऑफिस में जाते हैं then we follow dress code, लेकिन धाम में जाएंगे तो ड्रेस कोड है, क्या फीलिंग्स होनी चाहिए, कपड़ों में क्या रखा है जी, नहीं कपड़े कपड़े में भी रखा है जी। तो इसलिए हमें प्रॉपर ड्रेस कोड पहनना चाहिए। लाइक पूतना के बारे में one of the reason why Krishna delivered Putana, because she gave in a devotee dress. वो डिवोटी ड्रेस पहन करके आई थी, भले वो अंदर से राक्षसी है। So devotee dress makes an impact. तो आपको ड्रेस वैसे होनी चाहिए, व्यवहार वैसा होना चाहिए, किसी से आर्गू वगैरह नहीं करना चाहिए, सुबह जल्दी उठना चाहिए, टाइम से सो जाना चाहिए, ये सोशल मीडिया से ब्रेक लेना चाहिए। बेस्ट तो ये अपना जो है फ़ोन वगैरह कहीं रख के आ जाओ तो बहुत ही अच्छा है, so that you just you are there with the glories of the Lord, that is best. नहीं तो वहाँ पर जाके यही यही करना है तो ये तो आपका दिल्ली मुंबई में भी काम हो जाएगा ये वाला काम तो। तो इसलिए हम वहाँ यही करने नहीं जा रहे हैं हम लोग, इसलिए मोबाइल फ़ोन से डिस्टेंस रखना चाहिए एंड ज़्यादा से ज़्यादा नाम लेना चाहिए, कीर्तन करना चाहिए।
जैसा अभी कुछ लोगों का ये भी मुद्दा आ रहा था कि ना अब मंदिर पूरा नहीं बना तो अभी भला कैसे इसकी इसकी ओपनिंग कर रहे हैं, सरकार को ऐसा नहीं करना चाहिए। पर एक्चुअली मंदिर के अंदर कुछ थोड़ा बहुत जोड़ तोड़ लगा रहता है हल्का फुल्का। मतलब इवन हमने देखा मंदिर, हमारे मंदिर में दस दस साल तक कुछ ना कुछ यहाँ वो हो रहा है, यहाँ कुछ नया बन रहा है, वो चलता रहता है। तो इसलिए मंदिर में मेन है भगवान का विग्रह स्थान अगर पूरा हो जाए दैट्स इट. और अगर कुछ अगर कुछ हल्का फुल्का प्लस माइनस रह भी गया ना, नाम संकीर्तन से इट बिकम्स कंप्लीट. तो इसलिए जब भी हम धाम जाएं हमें कीर्तन करना चाहिए। It can be husband wife, wife को बोला चल भाई तू कीर्तन कर, हम फॉलो करेंगे। थोड़ी देर उसने कीर्तन किया, चलो बच्चों अब तुम कीर्तन करो, हम फॉलो करेंगे। बीच में हस्बैंड ने फिर कीर्तन किया, सबने फॉलो किया। This how we should live in holy dham. तब फील भी आएगी कि हाँ जी धाम होकर के आए। नहीं तो आप आगरा गए थे, कुल्लू मनाली गए थे और अयोध्या गए थे, कुछ खास अंतर नजर आएगा नहीं आपको। That's it, it was more of a tourism actually. तो हम टूरिज्म के लिए नहीं जा रहे हैं, हम स्पिरिचुअल rejuvenation के लिए जा रहे हैं, एक स्पिरिचुअल इंस्पिरेशन के लिए जा रहे हैं, प्रेरणा के लिए जा रहे हैं। ये सोच करके फिर हमें धाम में जाना चाहिए। So we should prepare before entering the holy dham and then we can relish the holy dham.
Okay, Amogh Lila Prabhu ji, thank you. आपने इतनी इतनी अच्छी सारी कहानियाँ बताई भगवान श्री राम के बारे में, उनके भाइयों के बारे में, सीता मैया के बारे में, हनुमान जी के चरित्र के बारे में, भक्ति के बारे में, ये सब रसों के बारे में बहुत अच्छा सीखने को मिला और आई होप ऑडियंसेस को बहुत मज़ा आएगा ये सुन के। Thank you so much. Thank you.
Thank you very much. Hare Krishna.
Hare Krishna.